आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। अभी हम लोग सॉल्व करेंगे sample question paper science class 10 के लिए 2022-23 के लिए। इसमें मैक्सिमम मार्क्स 80 है। जो टाइम अलाउड है वो 3 आवर्स का है। इसके इंस्ट्रक्शंस देखते हैं। इसमें टोटल 39 क्वेश्चंस हैं, 5 सेक्शंस में डिवाइडेड हैं। सारे क्वेश्चन जो है ना कंपलसरी है। कुछ क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस प्रोवाइडेड है, लेकिन एक स्टूडेंट को केवल एक ही क्वेश्चन करना है अगर इंटरनल चॉइस दिया हुआ है उन क्वेश्चंस में। तो सेक्शन ए में टोटल 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, इसमें 1 मार्क्स है हर क्वेश्चन में। सेक्शन बी में 6 जो हैं 6 वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, 2 मार्क्स है ईच के, और इसमें जो वर्ड लिमिट है वो 30 टू 50 वर्ड्स का है। सेक्शन सी में 7 जो है ना शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस हैं, 3 मार्क्स ईच के, इसमें जो वर्ड लिमिट है 50 टू 80 वर्ड्स का है। सेक्शन डी में 3 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, 5 मार्क्स ईच के। सेक्शन ई में 3 source based case based units of assessment type के क्वेश्चंस हैं, 4 मार्क्स ईच के। इनमें कुछ क्वेश्चन में सब पार्ट्स दिए हुए हैं। इसमें क्वेश्चन 1 है कि the change in colour of the moist litmus paper in the given setup is due to. तो यहाँ पे एक मॉइस्ट लिटमस पेपर हाथ में एक आदमी पकड़ा हुआ है, उसके कलर में चेंज आ रहा है, ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है। इसका रीजन क्या है? देखिए, सबसे पहले यहाँ पे इस टेस्ट ट्यूब में कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर को एक ड्रापर से गिराया जा रहा है और नीचे में जो सोडियम क्लोराइड है एन ए सी एल रखा हुआ है और इसको एक टोंग से हम लोग पकड़े हुए हैं। अब सेकेंड में यहाँ पे ऐसा क्या होता है, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ये जो मॉइस्ट लिटमस पेपर है ना उसका कलर चेंज होता है। तो आपके ऑप्शन है, पहला है प्रेजेंस ऑफ एसिड, क्या इसमें एसिड प्रेजेंस है? तो देखिए, मान लीजिए इसमें एसिड प्रेजेंट भी है तो क्या एसिड उड़ के यहाँ तक पहुँचेगा? तो एसिड तो उड़ के नहीं पहुँचेगा, तो इसीलिए पहला ऑप्शन नहीं हो सकता। सेकेंड है प्रेजेंस ऑफ बेस, तो यहाँ पे तो बेस बनेगा ही नहीं जब एच टू एस ओ फोर और एन ए सी एल का रिएक्शन होगा तो, तो सेकेंड में नहीं होगा। थर्ड देखिए presence of H plus aqueous in the solution, यही गुंजाइश दिख रहा है इसमें और अच्छे समझेंगे इसको। और यहाँ पे फोर्थ है presence of litmus which acts as an indicator, तो केवल लिटमस जो कि एक इंडिकेटर होता है अपने आप तो अपना कलर चेंज नहीं करेगा। तो इसके लिए एक इक्वेशन को हम लोग समझते हैं। अब देखिए, लिटमस एक इंडिकेटर है जो एसिड होने पे रेड में कलर चेंज करता है और बेस होने पे ब्लू में करता है। यहाँ पे रिएक्शन देखिए, यहाँ पे सोडियम क्लोराइड और एच टू एस ओ फोर का रिएक्शन होकर सोडियम सल्फेट बन रहा है और एच सी एल बन रहा है। यहाँ पे जो एच सी एल है ना वो एच प्लस के फॉर्म में ऊपर की तरफ ऐसा ट्रेवल कर रहा है और ट्रेवल करने के बाद जो मॉइस्ट लिटमस पेपर है ना, चूँकि एसिडिक होता है तो उसको ये रेड में कन्वर्ट कर दे रहा है।
तो इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, only third, presence of H plus aqueous in the solution. Question 2 में देखिए, इन द रेडॉक्स रिएक्शन, एक रेडॉक्स रिएक्शन में यहाँ पे एक रेडॉक्स रिएक्शन दिया हुआ है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो मैग्नीज ऑक्साइड है एम एन ओ टू, वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल के साथ में रिएक्ट करके manganese chloride M N C L two, water H two O और क्लोरीन सी एल टू बना रहा है। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन रिड्यूस हो रहा है और कौन ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है। तो इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। तो देखिए रेडॉक्स रिएक्शन में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक साथ होता है। अगर कोई भी ऑक्सीडाइज्ड होता है इसका मतलब वो ऑक्सीजन गेन करेगा और हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन वो लूज करेगा। अगर रिड्यूस्ड होता है तो इसका उल्टा होगा, ऑक्सीजन लूज करेगा और हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन वो गेन करेगा। यहाँ पे देखिए जो मैग्नीज ऑक्साइड है एम एन ओ टू, वो ऑक्सीजन को लूज कर रहा है और लूज करने के बाद यहाँ पे मैग्नीज क्लोराइड बना रहा है, तो इसका रिडक्शन हो रहा है या रिड्यूस्ड हो रहा है। यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड को देखिए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो हाइड्रोजन को लूज करके यहाँ पे क्लोरीन में कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन को लूज करना क्या हो गया, ऑक्सीडाइज्ड होना है। तो यहाँ पे एम एन ओ टू रिड्यूस्ड होके एम एन सी एल टू में कन्वर्ट हो रहा है और एच सी एल ऑक्सीडाइज्ड होके वो सी एल टू में कन्वर्ट हो रहा है। अब देखते हैं ये ऑप्शन किस में है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सेकेंड में इसको दिया हुआ है कि M N O two is reduced to M N C L two, जो हमने समझा है, and H C L is oxidised to C L two, इसीलिए इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा।
इसमें क्वेश्चन थर्ड है, which of the following is the correct observation of the reaction shown in the above setup. तो यहाँ पे देखिए एक सेटअप दिखा रहा है जिसमें आप रिएक्शन को देख रहे हैं कि यहाँ पे एक फ्लेम जल रहा है जिसमें मैग्नीशियम रिबन को जलाया जा रहा है, उसको एक टंग से पकड़ा गया है, नीचे में बर्नर है और यहाँ पे एक वॉच ग्लास है और यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है ना वो नीचे गिर रहा है। ठीक है, यहाँ पे अच्छे से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे जल जल के नीचे में गिर के यहाँ पे कलेक्ट हो रहा है। तो एन सी ई आर टी में काफ़ी अच्छे से इसको समझाया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बार वहाँ से समझते हैं तो इसका आंसर जो है ना बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए चैप्टर 1 में केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस में जो इसका फर्स्ट पेज है ना उसी में इस एक्सपेरिमेंट को काफ़ी अच्छे से बताया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि burning of a magnesium ribbon in air and collection of magnesium oxide in a watch glass. ठीक है, यही क्वेश्चन में आया हुआ है। अब इसका सॉल्यूशन देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे से दिया हुआ है, इसको हम लोग समझते हैं कि you must have observe that magnesium ribbon burns with a dazzling white flame. क्या बोलता है यहाँ पे, dazzling white flame and changes into a white powder. तो यहाँ पे जो मैग्नीशियम रिबन है वो डेजलिंग वाइट फ्लेम के साथ जलता है और एक वाइट पाउडर में ये चेंज हो जाता है और this white powder is magnesium oxide, और ये जो वाइट पाउडर है वो मैग्नीशियम ऑक्साइड है। और इसका रीजन यहाँ पे बता रहा है कि it is formed due to the reaction between magnesium and oxygen present in the air. तो चलिए अब इसके आंसर को काफ़ी अच्छे से हम लोग समझ लेते हैं।
इसमें ऑप्शन ए देखिए, brown powder of magnesium oxide is formed. यहाँ पे देखिए ब्राउन पाउडर बोल रहा है, तो हमने जो पढ़ा है उसमें तो वाइट पाउडर है मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। बी है colourless gas which turns lime water milky is evolved. बोल रहा है कि इसमें कलरलेस गैस मतलब कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू निकल रहा है, क्योंकि सी ओ टू जो है वो लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, तो ऐसा भी नहीं है, तो सेकेंड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा इसका। इसके बाद सी देखिए, magnesium ribbon burns with brilliant white light. तो देखिए हमने अच्छे से पढ़ा है इसको कि डीजलिंग वाइट लाइट यानी ब्रिलियंट वाइट लाइट के साथ में बर्न होता है, यही चीज़ इसमें हो रहा है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और डी बोलता है reddish brown gas with the smell of burning sulphur as evolved. तो ऐसा भी नहीं हो रहा है कि कोई रेडिश ब्राउन गैस यहाँ से निकल रहा हो, तो इसका ऑप्शन डी भी गलत होगा, इसलिए इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
इसमें क्वेश्चन फोर है, with the reference of four gases C O two carbon dioxide, C O carbon monoxide, C L two chlorine and O two oxygen, which one of the options in the table is correct. तो देखिए चार गैसों को यहाँ पे दिया हुआ है और उसके अनुसार हमको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है। ऑप्शन ए में बोलता है acidic oxide, carbon monoxide, C O. तो देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ना वो एसिडिक ऑक्साइड नहीं होता। सेकंड देखिए used in treatment of water, water के ट्रीटमेंट में यूज होता है, क्लोरीन बिल्कुल यूज होता है। फिर इसका सी में देखिए कि प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन, तो इसमें प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन जो है ना वो ऑक्सीजन नहीं होता, क्योंकि जब हम सांस लेते हैं ना ये उसका रिएक्टेंट होता है, और जब हम लोग प्रोडक्ट मतलब सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ना कि हम लोग ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो ये नहीं होगा। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ इनकम्प्लीट कंबक्शन, तो इनकम्प्लीट कंबक्शन में कार्बन मोनोऑक्साइड पैदा होता है क्योंकि ऑक्सीजन सफिशिएंट नहीं रहता। तो इसमें देखिए फर्स्ट ऑप्शन में ना दो करेक्ट है, क्लोरीन करेक्ट है और ये कार्बन मोनोऑक्साइड करेक्ट है, तो इसीलिए ये ऑप्शन जो है ना करेक्ट नहीं है क्योंकि दो गलत है इसमें। बी में देखिए एसिडिक ऑक्साइड सी ओ टू बोलता है, तो सी ओ टू जो है ना वो एसिडिक ऑक्साइड होता है, कैसे मैं बता रहा हूँ। तो देखिए वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड एच टू और सी ओ टू मिल के carbonic acid H two C O three बनाते हैं, तो ये एसिडिक नेचर का होता है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना वो एसिडिक होता है। अब इसमें देखिए सी एल टू हमने समझा है कि ये वाटर के ट्रीटमेंट में यूज होता है, used in treatment of water. फिर इसके बाद देखिए प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन में इसमें कार्बन डाइऑक्साइड दिया है, इसको भी अच्छे से समझे हैं कि जो प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन होता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है। फिर देखिए प्रोडक्ट ऑफ इनकम्प्लीट कंबक्शन, तो जैसे मैंने बताया कि लेक ऑफ ऑक्सीजन में जब कंबक्शन होता है तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है कार्बन डाइऑक्साइड की जगह में। तो देखिए इसी कारण से ना इसका ऑप्शन बी जो है ना करेक्ट होगा, इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी।
क्वेश्चन फाइव है, on placing a copper coin in a test tube containing green ferrous sulphate solution, it will be observed that the ferrous sulphate solution.
देखिए इसमें बोल रहा है कि कॉपर कॉइन को एक टेस्ट ट्यूब में जिसमें पहले से ग्रीन कलर का फेरस सल्फेट सॉल्यूशन रखा हुआ है उसमें डाला जा रहा है। तो ये ऑब्जर्व किया जा रहा है कि फेरस सल्फेट सॉल्यूशन पे क्या चेंज आएगा। तो देखिए बेसिकली क्या है, ये कॉपर तभी रिएक्ट करेगा फेरस सल्फेट से जब वो रिएक्टिविटी सीरीज में कॉपर से नीचे होगा। अगर आयरन जो है कॉपर से ऊपर है तो ये उससे रिएक्ट नहीं करेगा। तो सबसे पहले हम लोग रिएक्टिविटी सीरीज को एक बार देख लेते हैं। अब यहाँ पे स्क्रीन में देखिए रिएक्टिविटी सीरीज में आयरन जो है ना ये कॉपर के ऊपर में है और कॉपर जो है ना आयरन से नीचे में है। आयरन के बाद लेड है, हाइड्रोजन है, फिर कॉपर है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जब कॉपर को हम लोग आयरन सल्फेट में डालेंगे तो ये जो कॉपर है ना वो आयरन को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, जिसके कारण कोई भी प्रकार का रिएक्शन इसमें नहीं होगा। अब इसका ऑप्शन है देखिए, turns blue and a grey substance is deposited on the copper coin. तो जैसे कि हमने समझा कि इसमें कोई रिएक्शन नहीं होगा, इसलिए न तो ब्लू टर्न होगा ना ही कॉपर कॉइन में कोई सब्सटेंस जो है ना वो डिपॉजिट होगा, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन गलत हो गया। बी है turns colourless and a grey substance is deposited on the copper coin. तो कोई रिएक्शन ही नहीं होगा तो कोई भी सब्सटेंस इसमें जो है डिपॉजिटेड नहीं होगा, तो सेकंड भी गलत है। थर्ड देखते हैं, turns colourless and reddish brown substance is deposited on the copper coin, तो ये भी नहीं होगा जैसे कि हमने समझा है। तो इसका आंसर हो जाएगा option 4, remains green with no change in the copper coin. इसमें क्वेश्चन 6 है, Anita added a drop each of diluted acetic acid and diluted hydrochloric acid on pH paper and compared the colours. Which of the following is the correct conclusion? तो देखिए अनीता जो है ड्रॉप कर रही है डाइल्यूटेड एसिटिक एसिड को और डाइल्यूटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड को एक पीएच पेपर पे और कलर को कंपेयर कर रही है। तो इसमें से कौन सा कंक्लूजन जो है वो सही होगा। अब इसको यहाँ पे समझिए कि जब कोई एसिड सॉल्यूशन में डिजॉल्व होता है तो वो एच प्लस आयन उसमें देता है और कोई बेस डिजॉल्व होता है तो उसमें ओ एच माइनस आयन वो देता है। जब एसिड एच प्लस आयन देता है तो जो स्ट्रांग एसिड होगा वो उतना ज़्यादा एच प्लस आयन देगा तो उसका एसिडिक नेचर जो है ना उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे उसको समझाया है कि सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा 0 पे और सबसे कम होगा 7 पे। इसका मतलब क्या है कि जो जितना ज़्यादा स्ट्रांग एसिड होगा उसका जो पीएच वैल्यू है ना उतना कम होगा। मतलब सबसे स्ट्रांग एसिड का जो पीएच वैल्यू है वो 0 होगा और सबसे न्यूट्रल का वो 7 के आसपास होगा। इसको यहाँ पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, इसको हम समझते हैं। लिखता है the strength of acids and bases depends on the number of H plus ions and O H minus ions produced respectively. If we take hydrochloric acid and acetic acid of the same concentration, say 1 molar, then these produce different amounts of hydrogen ions. Acids that give rise to more H plus ions are said to be strong acids
And acids that give less H plus ions are said to be weak acids. तो हम इसमें अब अच्छे से समझ चुके हैं। अब इसका ऑप्शन ए देखते हैं, pH of acetic acid is more than that of hydrochloric acid, कि जो पीएच वैल्यू है एसिटिक एसिड का वो ज़्यादा होगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। बिल्कुल यही सही है, क्योंकि एसिडिक एसिड का जो स्ट्रेंथ है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के कंपेरिजन में वीक होता है। मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक स्ट्रांग एसिड है और एसिटिक एसिड जो है ना वो एक वीक एसिड है। तो वीक एसिड होने के कारण इसका जो पीएच वैल्यू है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से ज़्यादा होगा, जैसे कि हमने अच्छे से समझा है, इसलिए इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन सेवन है, the formula for organic compounds are shown below, choose the correct option. इसमें चार ऑर्गेनिक कंपाउंड के जो फार्मूला हैं वो दिए हुए हैं, उसमें से करेक्ट ऑप्शन को हमको चूज करना है। ऑप्शन ए बोलता है, ऑप्शन ए एथिन के लिए दिया है यहाँ पे, ऑप्शन बी इसमें एथेनोइक एसिड है, और ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पे एथेन है, और ऑप्शन डी जो है ना वो एथिल अल्कोहल है। तो सबसे पहले ऑप्शन में देखते हैं कि क्या बोल रहा है। इसमें ऑप्शन में ए में बोलता है कि A and B are unsaturated hydrocarbons. तो देखिए ए और बी अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स है बोलता है, तो बी जो है ना ये तो एसिड है, इसीलिए पहला ऑप्शन जो है इसमें नहीं होगा। बी जो है option B, C and D are unsaturated hydrocarbons. तो देखिए ये जो सी है ये तो सेचुरेटेड है एथेन, और डी भी क्या है एल्कोहल है, तो बी ऑप्शन भी इसका नहीं होगा। लेकिन सी देखिए, addition of hydrogen in presence of catalyst changes A to C, बिल्कुल यही है कि हाइड्रोजनेशन में एथिन जो है इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट, जैसे कि प्लेटिनम है, इनके प्रेजेंस में हाइड्रोजन के साथ में हाइड्रोजनेशन करके एथिन में कन्वर्ट हो जाता है। इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। देखिए हाइड्रोजनेशन ऑफ एथिन में एथिन जो है प्लेटिनम के प्रेजेंस में, कैटलिस्ट के प्रेजेंस में एच टू के साथ में एडिशन करके यहाँ पे जो अनसेचुरेटेड है इसका ख़त्म हो जा रहा है और सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एथेन यहाँ पे बन रहा है। इसका आंसर हो जाएगा option C, addition of hydrogen in presence of catalyst changes A to C, कि जो कैटलिस्ट के प्रेजेंस में एडिशन होता है हाइड्रोजन का, जैसे कि हमने समझा एथिन के साथ में, वो एथेन में इसको कन्वर्ट कर देता है।
क्वेश्चन एट है, in the given transverse section of the leaf identify the layer of cells where maximum photosynthesis occurs. तो यहाँ पे देखिए एक ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ लीफ, एक पत्ते का ट्रांसवर्स सेक्शन दिया हुआ है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इसमें जो सेल्स के लेयर्स हैं वो बताए गए हैं। इसमें हमको बताना है कि मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस कहाँ पे होता है। ये जो फर्स्ट लेयर है ये है अपर एपिडर्मिस का, सेकेंड लेयर जो है वो पेलिसेड लेयर है, थर्ड जो है स्पॉन्जी सेल है, और जो फोर्थ है ये गॉड सेल्स हैं। तो हमको सबसे पहले इनको जानना होगा कि ये सब किसमें किसमें काम आते हैं।
देखिए सबसे पहले जो अपर एपिडर्मिस है ये एड्स करता है वाटर कंजर्वेशन में, मदद करता है वाटर कंजर्वेशन में लीफ में। सेकेंड जो है, जो पेलिसेड लेयर है, इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है, इट कंटेन्स क्लोरोप्लास्ट। और ये प्राइमरी लेयर है जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होता है, ठीक है। मतलब ये जो पेलिसेड लेयर है, सेकेंड लेयर है, ये फोटोसिंथेसिस में पार्ट करता है। थर्ड जो है स्पॉन्जी सेल है, ये अलाउज करता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस को फोटोसिंथेसिस के लिए, याद रखिएगा ना। और ये फोर्थ नंबर में गॉड सेल्स हैं, ये भी फैसिलिटेट करते हैं एक्सचेंज ऑफ गैसेस को लीव्स में, लेकिन फोटोसिंथेसिस के लिए नहीं करते। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस में यूज होने वाले लेयर हैं वो सेकेंड और थर्ड है। तो हमने अच्छे से समझा, इसका जो आंसर होगा, आंसर होगा answer B, second and third layer. Question number 9 है, observe the experimental setup shown below. यहाँ पे देखिए एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप दिखाया गया है। Name the chemical indicated as X. यहाँ पे जो एक्स है इस केमिकल को हमको बताना है। That can absorb the gas which is evolve as a by product of respiration. तो उस गैस को ये सोख सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है, जो कि बाई प्रोडक्ट है रेस्पिरेशन का। हमको मालूम है चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, अगर वो रेस्पिरेशन करते हैं तो उसमें जो बाई प्रोडक्ट निकलता है वो सी ओ टू निकलता है। एन सी ई आर टी के एक्सपेरिमेंट से एग्जैक्टली उठाया गया है, तो वहाँ से इसको अच्छे से समझते हैं, फिर इसका आंसर एकदम इजी है। ये क्वेश्चन जो है एक्टिविटी 6.2 से लिया गया है, जिसमें दो तो हेल्दी प्लांट्स हैं जिनको हम दो जार में यहाँ पे रखते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये वेल जार है, और एक में यहाँ पे दिया हुआ है कि watch glass containing potassium hydroxide. एक में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ में रखते हैं और दूसरे को बिना पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के रखते हैं। तो यहाँ पे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का जो एम है वो एब्जॉर्ब करना है कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक है ना। तो इसमें जो रिएक्शन होता है उसको हम लोग समझते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है बाई प्रोडक्ट होता है रेस्पिरेशन का।
तो यहाँ पे देखिए जो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है के ओ एच, वो सी ओ टू से रिएक्ट कर रहा है और यहाँ पे पोटेशियम कार्बोनेट बना ले रहा है, मतलब सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर ले रहा है और वाटर को रिलीज कर रहा है। तो हमने समझ लिया कि यहाँ पे जो यूज हो रहा है वो क्या है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है।
तो इसका आंसर होगा option B potassium hydroxide. Question 10 है जो कि हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन से है। If a tall pea plant is crossed with the pure dwarf pea plant then, तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक टाल पी प्लांट है ना, और उसको हम क्रॉस्ड करवा रहे हैं एक प्योर ड्वार्फ पी प्लांट से। What percentage of F one and F two generations respectively will be tall. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कितना परसेंटेज जो है एफ वन में और उसके बाद एफ टू जनरेशन में हमको टाल प्लांट मिलेंगे। देखिए इसको बुक में काफ़ी अच्छे से समझाया है यहाँ पे कि अगर टू डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक के दो पी प्लांट को हम लोग लेते हैं, जैसे कि इस क्वेश्चन में पूछा है, तो उसमें एफ वन जनरेशन में हंड्रेड परसेंट जो है डोमिनेंट ट्रेट वाला प्लांट आता है, ठीक है। जैसे कि हमारे क्वेश्चन में ये हो जाएगा टाल पी प्लांट, लेकिन एफ टू जनरेशन में इसका थ्री रेशियो वन हो जाता है। तो थ्री रेशियो वन का मतलब क्या है कि तीन भाग जो है ना वो आपका जो डोमिनेंट ट्रेट है वो रहेगा, जैसे कि हमारे में टाल पी प्लांट रहेगा, और ट्वेंटी फाइव परसेंट या वन रेशियो जो है ना ये आपका ड्वार्फ पी प्लांट रहेगा, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव परसेंट हमको मिलेगा इसमें टाल और ट्वेंटी फाइव मिलेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट हम लोगों को ड्वार्फ। ये समझ में आ गया। तो इस टाइप का क्वेश्चन बिल्कुल आएगा, आपको इसको याद करके रखना है। क्वेश्चन टेन का आंसर हो जाएगा option D, hundred percent and seventy five percent. Question eleven है, observe the three figures given below, which of the following depicts tropic movements appropriately. तो यहाँ पे तीन फिगर दिए हुए हैं, तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा जो फिगर है वो ट्रॉपिक मूवमेंट को एकदम सही ढंग से बताता है। तो यहाँ पे आप फिगर देख सकते हैं, फिगर ए में देखिए और फिगर बी में देखिए और फिगर सी में देखिए, तो आपको बहुत इजी वे में समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए चित्र में दिखाया है फिगर सेवन पॉइंट सिक्स में प्लांट शोइंग जियोट्रोपिज्म। तो यहाँ पे देखिए प्लांट का जो जियोट्रोपिज्म होता है वो रूट के केस में पॉजिटिव जियोट्रोपिक है और जो यहाँ पे इसका स्टेम है वो नेगेटिवली जियोट्रोपिक रहता है। यहाँ पे काफ़ी अच्छे समझाया है कि plant shows tropism in response to other stimuli as well. The roots of a plant always grow downwards while the shoots usually grow upwards and away from the earth. This upward and downward growth of shoots and the roots respectively in response to the pull of the earth or gravity is obviously geotropism. ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने काफ़ी अच्छे से समझ लिया इसको। अब इसका आंसर तो काफ़ी इजी है। अब देखिए ध्यान से आप आसानी से समझ जाएंगे कि फर्स्ट जो है ना गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका सूट है वो नीचे की तरफ आ रहा है। बी वाला देखिए, बी में इसका जो रूट है ना वो ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये भी गलत है। लेकिन सी में देखिए रूट नीचे आ रहा है और सूट ऊपर जा रहा है, तो सी इसका करेक्ट है, इसीलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, सी ओनली। अब क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, क्वेश्चन ट्वेल्व बोलता है the diagram shown below depicts pollination. यहाँ पे पोलिनेशन बताया जा रहा है। Choose the options that will show a maximum variation in the offspring. तो यहाँ पे उस ऑप्शन को बताना है जिसमें जो ऑफ स्प्रिंग है, आने वाली पीढ़ी है, उसमें मैक्सिमम वेरिएशन होगा। तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो जो ए है, ए में क्या हो रहा है देखिए, उसी फ्लावर का उसी फ्लावर में पॉलिनेशन हो रहा है। सिमिलरली सी में एक फ्लावर का उसी पेड़ में दूसरे फ्लावर से पॉलिनेशन हो रहा है। तो इस केस में जो है ना ऑफ स्प्रिंग में वेरिएशन नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे ध्यान से देखेंगे आप तो ये जो बी है, बी में क्या है, इस प्लांट से इस फ्लावर से इस प्लांट के फ्लावर से ये दूसरे प्लांट के फ्लावर में यहाँ पे पॉलिनेशन हो रहा है।
सिमिलरली वो चीज़ जो है ना डी में भी हो रहा है, एक प्लांट से दूसरे प्लांट के फ्लावर में पॉलिनेशन हो रहा है। तो यहाँ पे बी और डी में जो है ना चूँकि दो अलग अलग प्लांट के फ्लावर में पॉलिनेशन हो रहा है, इसीलिए maximum variation in offspring possible होगा। तो ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, बी एंड डी। क्वेश्चन थर्टीन है, a complete circuit is left on for several minutes. एक कंप्लीट सर्किट है उसको कई मिनटों के लिए छोड़ दिया गया है, causing the connecting copper wire to become hot, जिसके कारण क्या हो रहा है, जो कॉपर वायर होगा वो ऑटोमेटिक उसमें करंट फ्लो होगा तो आई स्क्वायर आर टी से वो गर्म हो जाएगा। As the temperature of the wire increases the electrical resistance of the wire, तो जैसे जैसे वायर का टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस होगा वायर का वो क्या होगा। तो देखिए आपके बुक में ना जो इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस का टेम्परेचर के साथ रिलेशनशिप जो है उसको अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है, लेकिन हम इसको समझ सकते हैं
कि higher the temperature the more the resistance increases, कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ज़्यादा वायर का रेसिस्टेंस जो है वो इंक्रीज होगा, बढ़ेगा। Due to electrons start moving more rapidly, क्योंकि जैसे जैसे हीट बढ़ेगा तो जिसके अंदर में कंडक्टर के अंदर में इलेक्ट्रॉन होंगे वो ज़्यादा रैपिडली मूव करेंगे, इधर से उधर जाएंगे। And they collide more to generate more heat, और उसके कारण ज़्यादा आपस में टकराएंगे न्यूक्लियस से दूसरे इलेक्ट्रॉन से, जिसके कारण वो जो उनका काइनेटिक एनर्जी है उसको हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर देंगे। मतलब ये हुआ कि वो ज़्यादा रेसिस्टेंस जो है ना पैदा करेंगे। तो हम अच्छे से समझ चुके हैं कि ज़्यादा हीट होने पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा जोर से चलेंगे, जिसके कारण ज़्यादा हीट जनरेट करेंगे और उसके कारण वो ज़्यादा रेजिस्टेंस पैदा करेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा
option C increases. Question fourteen है, a copper wire is held between the poles of a magnet. तो यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं आप कि यहाँ पे स्क्रीन में आपको दिख रहा है कि कॉपर वायर जो है उसको दो पोल है मैग्नेट के, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, इसके बीच में यहाँ पे रखा गया है। तो इसके ऊपर अब क्वेश्चन है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो वायर पे ना पूरे डायरेक्शन बने हुए हैं, नॉर्थ साउथ और वेस्ट और ईस्ट के। अब आगे देखिए इसमें बोलता है कि the current in the wire can be reversed, जो करंट है वायर में उसको हम रिवर्स कर सकते हैं, एक डायरेक्शन में जा रहा है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में उसको ला सकते हैं। The pole of the magnet can also be change over, और जो मैग्नेट का पोल है ना उसको भी चेंज किया जा सकता है। तो क्वेश्चन है in how many of the four directions shown can be the force act on the wire. तो चारों डायरेक्शन जो इसमें दिया हुआ है, जो अभी हमने समझा है, उसमें वायर के ऊपर जो फोर्स एक्ट करेगा वो कितने डायरेक्शन में होगा। तो देखिए ये फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से लिया गया क्वेश्चन है। तो सबसे पहले एक बार लेफ्ट हैंड रूल को हम रिकॉल कर लेते हैं।
बुक में 13.3 में जो टॉपिक है force on a current carrying conductor in a magnetic field, इस टॉपिक में ये जो क्वेश्चन है उसको काफ़ी अच्छे से सम-, समझ सकते हैं और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उसको हम बना सकते हैं। सबसे पहले एम्पियर ने बताया था कि मैग्नेट जो है वो हमेशा एक इक्वल और अपोजिट फोर्स एग्जर्ट करता है करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर में। अरे जो फोर्स है मैग्नेटिक फील्ड के कारण पैदा होता है करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर, उसको हम इस एक्टिविटी से समझ सकते हैं। सेम एक्टिविटी जो है ना क्वेश्चन में है, जो कि आपके फिगर 13.12 में दिया हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो इसमें बोलता है कि the displacement of the rod in the above activity suggest that a force is exerted on the current carrying aluminium rod when it is placed in a magnetic field. तो हम समझ चुके हैं इसको कि इसके ऊपर एक फोर्स लगेगा अगर इसको मैग्नेटिक फील्ड पे करंट कैरिंग कंडक्टर को हम रखते हैं तो, लेकिन उसका डायरेक्शन कैसा होगा जो इसमें पूछ रहा है, तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि it also suggest that the direction of the force is also reversed when the direction of current through the conductor is reversed. Now change the direction of the field to vertically downwards by interchanging the two poles of the magnet. तो अगर हम लोग मैग्नेट के पोल को चेंज करेंगे तब भी इसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा और करंट के डायरेक्शन को भी चेंज करेंगे तब भी इसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो इसको हम पढ़ के काफ़ी अच्छे से इसको हम समझ सकते हैं। और साथ ही साथ हम देखते हैं जो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल है, जो इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस टाइप के क्वेश्चन के लिए, वो क्या बोलता है कि अगर करंट जो है हमारा सेंटर फिंगर डिनोट करता है करंट के डायरेक्शन को और हमारा फोर फिंगर डिनोट करता है फील्ड के डायरेक्शन को, तो जो मोशन होगा या जो फोर्स लगेगा वो थंब के डायरेक्शन में होगा, मतलब एक दूसरे के तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक,
तो देखिए by the Fleming's left hand rule first है if direction of current is constant, अगर करंट का डायरेक्शन जो है ना कांस्टेंट है, the magnetic field can be varied in west east and east west. तो जैसे कि हम डायग्राम में समझ चुके हैं जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो वेराइड करेगा वेस्ट ईस्ट से लेकर या ईस्ट वेस्ट में। सो रिजल्टेंट फोर्स कैन बी, तो रिजल्टेंट फोर्स भी हमको मालूम है फ्लेमिंग का जो लेफ्ट हैंड रूल है उससे कि ये क्या होगा, अपवर्ड होगा या ये डाउनवर्ड होगा, नीचे की तरफ होगा, माने नॉर्थ या साउथ डायरेक्शन में होगा रिस्पेक्टिवली। इसके बाद सेकंड केस में देखिए if the magnetic field is kept constant, अगर हम लोग मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट रखते हैं, the current can be inwards or and outwards, तो करंट भी क्या होगा, इनवर्ड्स होगा या आउटवर्ड्स होगा, तो resultant force can be upwards और डाउनवर्ड्स, तो रिजल्टेंट फोर्स जो होगा ना वो भी अपवर्ड या डाउन, डाउनवर्ड्स होगा, माने नॉर्थ या साउथ डायरेक्शन में होगा। तो बहुत
तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन बी 2, है ना, जैसे कि हमने समझा है नॉर्थ साउथ में। अब क्वेश्चन 15 देखिए, क्वेश्चन 15 बोलता है कि plastic insulation surrounds a wire having diameter D and length L as shown above, a decrease in the resistance of the wire would be produced by an increase in the. तो यहाँ पे आप डायग्राम में अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पे एक प्लास्टिक इंसुलेशन लगा हुआ मेटल कोर है जिसका डायमीटर डी है और जिसका लेंथ जो है ना वो एल है। तो यहाँ पे पूछता है कि अगर हम चाहते हैं कि इसका जो रेसिस्टेंस है वो डिक्रीज हो जाए, कम हो जाए, तो हमको वायर में क्या बढ़ाना पड़ेगा, वायर के कौन सी चीज़ को बढ़ाना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि resistance of the conductor depends first on its length, तो लेंथ पे डिपेंड करेगा। सेकेंड है on its area of cross section, area of cross section पे डिपेंड करेगा। और थर्ड है on the nature of its material, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। और इसका रिलेशन बनता है आर रो एल अपान ए, ठीक है। तो इसमें आर जो होता है ना वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होता है वन अपान ए के, और ए क्या है यहाँ पे, ये पाई आर स्क्वायर, माने ये क्रॉस सेक्शन एरिया का वैल्यू है, तो ये होता है पाई आर स्क्वायर। मतलब आर जो है ना इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेडियस के स्क्वायर के, या आर इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होगा किसका, डायमीटर के स्क्वायर के, ठीक है। मतलब डायमीटर को अगर हम लोग बढ़ाएंगे तो आर का मान कम होगा और डायमीटर को घटाएंगे तो आर का मान बढ़ेगा, क्योंकि ये दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट हैं। अब इसमें देखिए ऑप्शन ए में बोलता है लेंथ ऑफ द वायर, तो हमको मालूम है कि आर इक्वल टू होता है रो एल अपान ए, ठीक है, ये हमने अभी अच्छे से समझा है। तो एल अगर बढ़ेगा तो आर भी बढ़ेगा, तो लेंथ ऑफ वायर तो नहीं होगा, इसे रेसिस्टेंस डिक्रीज नहीं होगा, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन गलत है। बी देखिए diameter D of the wire, तो हमने अच्छे से समझा है कि जो डायमीटर का स्क्वायर होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होता है, तो डायमीटर डी को अगर हम बढ़ाएंगे तो निश्चित तौर पर रेसिस्टेंस कम होगा, इसलिए इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। C temperature of the wire, temperature बढ़ाने पर रेसिस्टेंस बढ़ता है, कम नहीं होगा। और thickness of the plastic insulation, तो जो thickness of the plastic insulation है उसका रेसिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं है, इसीलिए इसका ऑप्शन बी होगा diameter D of the wire. Question 16 है which of the following pattern correctly describes the magnetic field around a long straight wire carrying current. एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर है जिसमें करंट कैरी हो रहा है, यहाँ पे नीचे दिए हुए पैटर्न में से कौन सा पैटर्न जो है ना उसके द्वारा बनाए गए मैग्नेटिक फील्ड को करेक्टली डिस्क्राइब करता है। तो बुक में हमने काफ़ी अच्छे से समझा है, यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट में आपने समझा है कि जो करंट कैरिंग कंडक्टर होता है उसका जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कोसेंट्रिक होता है, छोटे-छोटे सर्कल होते हैं और सर्कल एक्सपेंड होने लगते हैं, या हम लोग इनवर्ड जाएं तो कोसेंट्रिक होने लगते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में आप अच्छे से देख रहे हैं, क्या लिखा है कि pattern of concentric circles indicating the field lines of a magnetic field around a straight conducting wire. The arrows in the circles show the direction of the field lines. ठीक है, ये हो गया। और इसके लिए जो राइट हैंड थंब रूल है ना वो अप्लीकेबल होता है। राइट हैंड थंब रूल बोलता है कि अगर हम करंट कैरिंग कंडक्टर को अपने हाथ से पकड़ लें इस प्रकार से, तो जो अगर अंगूठे का डायरेक्शन जो है वो करंट के डायरेक्शन को बताता है, तो जो मुड़ी हुई उंगलियां हैं वो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को बताएंगी। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी।
ऑप्शन डी में है कि concentric circle centred around the wire, ये हमने काफ़ी अच्छे से समझा है, तो इसीलिए इसका आंसर होगा concentric circle centred around the wire. Question number 17 to 20 assertion reasoning based questions हैं। इसमें दो स्टेटमेंट होते हैं, आपको मालूम ही होगा, एक एसर्शन है, दूसरा उसका रीजन होता है, और इसके चार ऑप्शन में हमको आंसर देना है। ए ऑप्शन में होगा जब both A and R R are true and R is the correct explanation of A, जब दोनों एसर्शन रीजन ट्रू होंगे और आर जो है ना करेक्टली एक्सप्लेन करेगा ए को। बी में both assertion and reason are true and reason is not the correct explanation of A, कि दोनों के दोनों एसर्शन रीजन ट्रू होंगे लेकिन रीजन जो है ना वो करेक्ट एक्सप्लेन नहीं करेगा ए को। और सी में A is true but R is false, और डी में A is false but R is true. तो इसमें क्वेश्चन नंबर 17 देखिए बोलता है एसर्शन में कि silver bromide decomposition is used in black and white photography, कि जो सिल्वर ब्रोमाइड का डिकम्पोजिशन होता है वो यूज किया जाता है ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में। रीजन दे रहा है light provides energy for this exothermic reaction, और लाइट जो है ना एनर्जी प्रोवाइड करता है इस एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए। देखिए अगर हम लोग बुक में देखें तो यहाँ पे दिया है कि you will see the white silver chloride turns grey in sunlight, कि जो वाइट सिल्वर क्लोराइड होता है वो ग्रे हो जाता है सनलाइट में। This is due to the decomposition of silver chloride into silver and chlorine by light, क्योंकि इसमें सिल्वर क्लोराइड का डिकम्पोजिशन होता है सिल्वर और क्लोरीन में लाइट के द्वारा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आपकी two G A G C L, फिर इसके बाद सनलाइट है, फिर टू ए जी और सी एल टू बन रहा है, माने सिल्वर क्लोराइड सिल्वर और क्लोरीन में सनलाइट के कारण कन्वर्ट हो जा रहा है। के आगे देखिए लिखा है कि silver bromide also behaves in the same way, कि जो सिल्वर ब्रोमाइड होता है ना वो भी इसी टाइप का बिहेव करता है। इस रिएक्शन में हम लोग अच्छे से समझ पा रहे हैं कि यहाँ पे देखिए सिल्वर ब्रोमाइड जो है सनलाइट के प्रेजेंस में सिल्वर में और ब्रोमीन में ये कन्वर्ट हो रहा है। साथ ही साथ नीचे में जो दिया हुआ है जो हमारे क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि the above reactions are used in black and white photography. तो जो रिएक्शंस है वो यूज किया जाता है ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया है ना कि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है करके, मतलब ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक नहीं है, बल्कि यहाँ पे नीचे में उल्टा दिया हुआ है कि reactions in which energy is absorbed are known as endothermic reactions. और इसी में इसको समझाया है कि we have seen that the decomposition reactions require energy either in the form of heat, light और electricity for breaking down the reactants. तो बेसिकली क्या है, ये इंडोथर्मिक रिएक्शंस है, लेकिन रीजन में क्या बता रहा है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस बता रहा है, इसीलिए ये जो इसका रीजन है वो गलत होगा और एसर्शन इसका ट्रू होगा। तो एसर्शन देखिए इसका ट्रू है और जो रीजन है ना इसका फॉल्स है, इसीलिए इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, A is true but R is false.
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 है, एसर्शन है कि height in pea plants is controlled by efficiency of enzymes and is thus genetically controlled. जो हाइट होता है पी प्लांट में वो एंजाइम के एफिशिएंसी से कंट्रोल्ड होता है और इसी कारण से ये जो है ना जेनेटिकली कंट्रोल्ड होता है, क्योंकि कितना एंजाइम या हार्मोन सेक्रेट करेगा वो जेनेटिकली रहता है हर पी प्लांट में। रीजन बता रहा है कि cellular DNA is the information source for making proteins in the cell, कि जो सेलुलर डीएनए होता है वो एक इंफॉर्मेशन सोर्स होता है सेल के अंदर में, जिसके कारण वो प्रोटीन्स बना पाता है। बुक से अगर आप movement due to growth, growth के कारण होने वाले मूवमेंट को ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें काफ़ी अच्छे से समझाया है कि जो मूवमेंट होता है ग्रोथ के कारण, उस मूवमेंट के लिए जिम्मेदार होते हैं केमिकल कंपाउंड्स, जिसमें एंजाइम्स होते हैं और हार्मोन्स होते हैं। और ये जो एंजाइम्स और हार्मोन्स है, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि plant hormones are gibberellins which like auxins help in the growth of the stem. तो जो ग्रोथ ऑफ स्टेम है, जैसे कि हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हाइट इन पी प्लांट, ये कंट्रोल्ड होगा उस हार्मोन के या केमिकल कंपाउंड या एंजाइम्स के एफिशिएंसी के अनुसार। और ये जो एंजाइम का सेक्रेशन है या हार्मोन का सेक्रेशन है, ये जेनेटिकली कंट्रोल्ड होता है। और इसका रीज़न जो इसमें दिया हुआ है कि ये जो सेलुलर डीएनए है उसी के अंदर में जो इंफॉर्मेशन सोर्स है प्रोटीन बनाने के लिए, जो कि एक केमिकल कंपाउंड होता है सेल के अंदर में, वो जिम्मेदार होता है। मतलब इसमें क्या हमको समझ में आया कि जो एसर्शन और रीजन है ना, ये दोनों के दोनों ट्रू हैं। तो देखिए 18 में जैसे कि हमने अभी समझा कि एसर्शन भी सही है और इसका रीजन भी बिल्कुल सही है, इसीलिए इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Both A and R are true and R is the correct explanation of A. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, एसर्शन में बोलता है कि amphibians can tolerate mixing of oxygenated and deoxygenated blood, कि जो एम्फीबियंस होते हैं वो टॉलरेट कर सकते हैं ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के मिक्सिंग को। रीजन बता रहा है कि amphibians are animals with two chambered heart, कि एम्फीबियंस ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनमें टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। देखिए बुक में काफ़ी अच्छे से समझाया है कि the separation of the right side and the left side of the heart is useful to keep oxygenated and deoxygenated blood from mixing. Such separation allows a highly efficient supply of oxygen to the body. This is useful in animals that have high energy needs, such as birds and mammals, which constantly use energy to maintain their body temperature. In animals that do not Use energy for this purpose. The body temperature depends on the temperature in the environment. Such animals like amphibians or many reptiles have three chambered hearts. तो देखिए यहाँ पे क्या हमने पढ़ा कि थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है एम्फीबियंस का, जबकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि amphibians are animals with two chambered heart. तो इसका रीजन जो है ना वो इनकरेक्ट हो गया, लेकिन इसका असर्शन जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि आगे इसी में लिखता है and tolerate some mixing of oxygenated in deoxygenated blood streams. तो जो असर्शन में दिया हुआ इसी को दिया हुआ है कि एम्फीबियंस जो है ना टॉलरेट कर सकते हैं मिक्सिंग ऑफ ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसमें जो असर्शन है वो ट्रू है, लेकिन रीजन जो है ना वो फॉल्स है। अब देखिए 19 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, जिसमें A is true but R is false. अब क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, असर्शन है कि on freely suspending a current carrying solenoid it comes to rest in geographical north south direction. कि एक फ्रीली बिना किसी में बंधा हुआ करंट कैरिंग सोलेनाइड जो है ना वो झूल रहा है, सस्पेंड हो रहा है। जब ये रेस्ट पे आता है तो इसका डायरेक्शन जो है ना जियोग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन होता है। रीजन बता रहा है one end of current carrying straight solenoid behaves as a north pole and the other end as a south pole just like a bar magnet. इसका रीजन ये है कि जो करंट कैरिंग स्ट्रेट सोलेनाइड है उसका एक भाग, एक किनारा जो है एक एंड, वो नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है, जबकि दूसरा जो किनारा है या एंड है वो साउथ पोल की तरह बिहेव करता है, बिल्कुल एक बार मैग्नेट की तरह। तो 20 में आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, है ना। ऑप्शन ए में होगा कि both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of A. Section B में क्वेश्चन 21 है, a clear solution of slaked lime is made by dissolving C A O H twice calcium hydroxide in an excess of water. तो देखिए स्लेक्ड लाइम से क्लियर सॉल्यूशन बनाया जा रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को वाटर में डिजॉल्व करके। This solution is left exposed to air, और इसको एयर पे छोड़ दिया जा रहा है। The solution slowly goes milky as a faint white precipitate forms, और ये जो सॉल्यूशन है धीरे धीरे मिल्की या दूधिया होते जा रहा है और इसमें वाइट प्रेसिपिटेशन बन रहा है। Explain why a faint white precipitate forms, support your response with the help of a chemical equation. हमको बताना है कि ये जो वाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है वो क्यों बन रहा है, और साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो केमिकल इक्वेशन है उसको भी हमको लिखना है। यहाँ पे देखिए क्विक लाइम या कैल्शियम ऑक्साइड अगर वाटर के साथ में रिएक्ट करता है तो ये स्लेक्ड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है।
और इसमें देखिए हम आगे जाके इसको देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है उसको समझाया गया है कि calcium hydroxide reacts slowly with the carbon dioxide in air to form a thin layer of calcium carbonate on the walls. Calcium carbonate is formed after 2 or 3 days of white washing and gives a shiny finish of the walls. It is interesting to note that the chemical formula for marble is also calcium carbonate CaCO3. यहाँ पे देखिए जो रिएक्शन इसमें पूछा हुआ है वो रिएक्शन है कि जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है जो कि एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होता है, तो ये कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है और वाटर रिलीज करता है। इसके आंसर को लिखेंगे कि व्हेन कैल्शियम, इसके आंसर में लिखेंगे कि when carbon dioxide CO2 passes through calcium hydroxide CaOH twice it forms calcium carbonate, जो कि क्वेश्चन में पूछा हुआ है, which results in milkiness white precipitate of calcium carbonate. ठीक है, और जो केमिकल रिएक्शन इसमें दिया हुआ है कि reaction of slaked lime with carbon dioxide, इसमें क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है और कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है और वाटर रिलीज करता है।
क्वेश्चन 21 का आर है, Kriti added dilute hydrochloric acid to 4 metals and recorded her observations as shown in the given table given below. तो कृति जो है ना वो डाइल्यूट एच सी एल को ऐड कर रही है 4 मेटल्स में और उसके ऑब्जर्वेशन को रिकॉर्ड कर रही है। यहाँ पे देखिए टेबल में मेटल एक तरफ दिया हुआ है, एक तरफ गैस इवॉल्व दिया हुआ है। कॉपर के साथ जब डाइल्यूटेड एच सी एल रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ पे गैस इवॉल्व में यस दिया हुआ है, आयरन के साथ भी यस दिया हुआ है, मैग्नीशियम के साथ भी नो दिया हुआ है और जिंक के साथ यहाँ पे यस दिया हुआ है। अब इसका क्वेश्चन देखिए, select the correct observations and give chemical equations of the reaction involve. और इसमें जो करेक्ट ऑब्जर्वेशन है उसको हमको बताना है, साथ ही साथ जो केमिकल इक्वेशंस इस रिएक्शन के लिए जिम्मेदार होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, उसको हमको यहाँ पे लिखना है। इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो दिया हुआ है, how do acids and bases react with metals. जब एसिड मेटल के साथ में रिएक्ट करता है, यहाँ पे आप अच्छे से समझ सकते हैं, तो ये साल्ट बनाता है और हाइड्रोजन गैस बनाता है। यहाँ पे काफ़ी अच्छे से दिया हुआ है। लेकिन हमारे पास 4 मेटल दिए हुए हैं और इसके लिए जानना ज़रूरी है कि रिएक्टिविटी सीरीज में इनका पोजीशन कहाँ पे है। अब यहाँ पे देखिए जो एच सी एल का हाइड्रोजन है उससे नीचे में यहाँ पे कॉपर है रिएक्टिविटी सीरीज में,
तो जो हाइड्रोजन है ना वो कॉपर के साथ में रिएक्ट नहीं करेगा। बाकी जो इसमें दिया हुआ है आयरन और जिंक है ना, तो आगे देखेंगे तो आयरन और जिंक जो है ना रिएक्टिविटी सीरीज में इसके ऊपर में है, तो ये इसके साथ रिएक्ट करेगा। और इसमें जो एक ऑब्जर्वेशन है मैग्नीशियम के साथ में जिसमें गैस इवॉल्व नो दिया हुआ है, वो ऑब्जर्वेशन जो है ना वो इनकरेक्ट है, तो हम उसको सेलेक्ट नहीं करेंगे।
इसके आंसर में लिखेंगे कि according to reactivity series zinc and iron are more reactive than hydrogen. कि रिएक्टिविटी सीरीज के अकॉर्डिंगली जिंक और आयरन जो है ना हमने समझा है कि ज़्यादा रिएक्टिव है हाइड्रोजन से, and thus able to form H two gas on reaction with H C L. इसी कारण से ये एच सी एल के साथ रिएक्ट करके एच टू गैस रिलीज करता है। और जो रिएक्शन पूछा है इसमें आयरन जब एच सी एल के साथ रिएक्ट करता है तो फेरिक क्लोराइड बनाता है और हाइड्रोजन बाहर निकालता है, और जिंक जब एच सी एल के साथ रिएक्ट करता है तो ये जिंक क्लोराइड बनाता है और हाइड्रोजन बाहर रिलीज करता है। याद रखिएगा ना, ये दोनों जो केमिकल इक्वेशन है वो बैलेंस्ड नहीं है।
क्वेश्चन 22 है, how is the mode of action in beating of the heart different from reflex actions. कि किस प्रकार से जो हार्ट बीटिंग है या हार्ट बीट है वो रिफ्लेक्स एक्शन से अलग है। गिव फोर एग्जाम्पल्स, चार एग्जाम्पल के द्वारा हमको इसको समझाना है। सबसे पहले तो ये बताना है कि कैसे जो हार्ट बीट है या बीटिंग ऑफ हार्ट है वो रिफ्लेक्स एक्शन से अलग है, और दूसरा इससे रिलेटेड हमको फोर एग्जाम्पल देना है। रिफ्लेक्स एक्शन को हम इस पेज से काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं। मान लीजिए कोई अर्जेंट या डेंजरस सिचुएशन है तो हमारा बॉडी को तुरंत रिस्पॉन्ड करना पड़ता है। अगर वो थोड़ा भी समय उसमें गंवा देगा तो हम जल सकते हैं या मर सकते हैं। तो इसी कारण से जो रिफ्लेक्स एक्शंस होते हैं वो ब्रेन के द्वारा कंट्रोल नहीं होते, क्योंकि ब्रेन को थॉट प्रोसेस करने में टाइम लगता है। ये कंट्रोल होते हैं स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड जो है बिना कोई थॉट प्रोसेस के इमीडिएट एक्शन करता है। तो इस पेज से रिलेटेड जो चीज़ें हैं ना वो रिफ्लेक्स एक्शन से रिलेटेड हैं, और इसका उलट जो है ना वो होता है अपना हार्ट। हार्ट बीट जो होता है वो ब्रेन के द्वारा कंट्रोल्ड होता है और वो एक रिदमिक होता है और वो कंटिन्यूअस रहता है। तो चलिए अब इन दोनों के डिफरेंस को हम लोग लिख लेते हैं।
इसके आंसर में लिखेंगे कि the mode of action in beating of the heart is different from reflex actions due to the following reasons. तो जो मोड ऑफ एक्शन है बीटिंग ऑफ हार्ट में वो अलग है रिफ्लेक्स एक्शन से, उसके रीजन हम यहाँ पे दे रहे हैं। सबसे पहले देखिए बीटिंग ऑफ हार्ट में इस प्रकार का आपको टेबल बना देना है और यहाँ पे लिखना है रिफ्लेक्स एक्शंस, है ना। इस टेबल में पहला इसका पॉइंट देंगे कि involuntary action that can not be controlled by will. तो बीटिंग ऑफ हार्ट एक इनवॉलेंट्री एक्शन है जिसको आप अपनी इच्छा से कंट्रोल नहीं कर सकते। और reflex actions are actions which occur in sudden response to stimulus. हमने इसको समझा है कि रिफ्लेक्स एक्शन तुरंत होने वाला एक्शन है जो कि स्टिमुलस से होता है। सेकेंड में देखिए कि जो beating of the heart heart है वो रेगुलेटेड बाय द ब्रेन होता है, ब्रेन के द्वारा रेगुलेट होता है, और ये रेगुलेटेड बाय स्पाइन्स होता है, स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा रेगुलेट होता है। थर्ड में इसमें लिखेंगे कि do not involve the use of skeletal muscles. इसमें जो यूज ऑफ स्केलेटल मसल्स है वो बीटिंग ऑफ हार्ट में यूज नहीं होता। इसमें होता है यूज ऑफ स्केलेटल मसल्स, इसमें स्केलेटल मसल्स यूज होता है।
और इसका फोर्थ लिखेंगे, चार ही पॉइंट इसमें पूछा है, मैंने इसमें पाँच दे दिया है कि performed throughout the course of one's life. और ये जब तक कोई जिंदा रहता है तब तक हार्ट बीट होते रहता है, लेकिन रिफ्लेक्स एक्शंस कब होता है, जब जरूरी पड़ता है, इमरजेंसी रहता है, तो उसको लिखेंगे are performed in response to stimulus in cases of emergency. जो लास्ट पॉइंट है कैन बी क्विक और स्लो, तो बीटिंग ऑफ हार्ट जो है ना वो कभी-कभी तेज भी रहता है और कभी-कभी स्लो भी हो जाता है, लेकिन reflex actions are always quick, और रिफ्लेक्स एक्शन जो है ना वो हमेशा क्विक होता है। तो देखिए बच्चों, ये वाला जो क्वेश्चन है ना आपको एनसीईआरटी में एग्जैक्टली नहीं मिलेगा, तो इसमें से काफ़ी सारे आंसर आपको बनाने पड़ते हैं।
क्वेश्चन 23 है, patients whose gall bladder are removed are recommended to eat less oily food. ऐसे मरीज जिनके गाल ब्लैडर निकाल दिए गए रहते हैं, रिमूव कर दिए गए रहते हैं, उनको रिकमेंड किया जाता है कि वो लेस ऑयली, कम तेल वाला खाना खाएँ। वाई, क्यों? अब इस डायग्राम को ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे जो गाल ब्लैडर है ना, यहाँ पे आप देख रहे हैं गाल ब्लैडर, ये यहाँ पे प्रेजेंट होता है जहाँ पे मैंने मार्क किया हुआ है, और इस गाल ब्लैडर में ना बाइल जूस होता है, ठीक है। और ये जो बाइल जूस है वो फैट को पचाने में काम आता है। Bile juice from the liver accomplishes this in addition to acting on fats. ये जो बाइल जूस सेक्रेट होता है लीवर से, वो फैट के ऊपर एक्ट करता है। Fats are present in the intestine in the form of large globules, और जो फैट प्रेजेंट होते हैं इंटेस्टाइन में वो लार्ज ग्लोबुलस के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, which makes it difficult for enzymes to act on them, जिस कारण एंजाइम का उनके ऊपर जो एक्शन होता है वो काफ़ी कठिन होता है। Bile salts break them down into smaller globules, increasing the efficiency of enzyme action. और जो बाइल साल्ट होता है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है, स्मॉल ग्लोबुलस में तोड़ देता है, जिसके कारण जो एंजाइम एक्शन है उसका एफिशिएंसी जो है ना वो बढ़ जाता है। This is similar to the emulsifying action of soaps on dirt. और ये बिल्कुल सिमिलर है जो कि हम समझ चुके हैं कि जो इम्पल्सिफाइंग एक्शन होता है साबुन का डर्ट के ऊपर या मैल के ऊपर।
अब इसका आंसर है कि patients whose gall bladder are removed are recommended to eat less oily food because gall bladder stores bile which is a digestive juice. हम लोग इसको समझ चुके हैं कि गाल ब्लैडर जो है ना वो बाइल को स्टोर करता है जो कि एक डाइजेस्टिव जूस है। It helps in emulsification of fats and lipids, और ये इमल्सिफिकेशन में मदद करता है फैट्स और लिपिड्स के। Without bile fat digestion will be slow. अब बिना बाइल के फैट डाइजेशन जो है ना वो स्लो होगा। हेंस इट इज रिकमेंडेड, इसीलिए ऐसा बोला जाता है।
क्वेश्चन 24 है, name the substances other than water that are reabsorbed during urine formation. उन सारे सब्सटेंसों को हमको बताना है पानी को छोड़कर, जब यूरिन बनते रहता है तो जिनको रीअब्जॉर्ब कर लेता है बॉडी।
What are the two parameters that decide the amount of water that is reabsorbed in the kidney? कौन से ऐसे दो पैरामीटर हैं जो कि डिसाइड करते हैं अमाउंट ऑफ वाटर को कि कितना अमाउंट ऑफ वाटर रीअब्जॉर्ब किया जाएगा किडनी के द्वारा। देखिए इसको यहाँ पे दिया हुआ है कि some substances in the initial filtrate such as glucose, amino acids, salts and a major amount of water are selectively reabsorbed as the urine flows along the tube. तो जब यूरिन ट्यूब के अंदर में फ्लो होता है तो कुछ सब्सटेंसेस जो कि इनिशियल फिल्ट्रेट से होते हैं, जिसमें ग्लूकोज है, एमिनो एसिड्स है, सॉल्ट्स है और एक बहुत बड़ा पोर्शन वाटर का होता है, उसको बॉडी जो है ना वो रीएब्जॉर्ब कर लेता है। और जो क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है कि the amount of water reabsorbed depends on how much excess water there is in the body and on how much of dissolved waste there is to be excreted. तो जितना अमाउंट ऑफ वाटर रीअब्जॉर्ब करना है ये डिपेंड करता है कि बॉडी में कितना वाटर प्रेजेंट है और साथ ही साथ कितना ज़्यादा डिजॉल्व वेस्ट जो है ना वो जिसको बाहर निकालना है वो की प्रेजेंट है वहाँ पे। तो चलिए इसके आंसर को फिर लिख लेते हैं
कि glucose, amino acids, other nutrients, salts and a lot of water are selectively reabsorbed as the urine flows through the tubule. तो देखिए जो ग्लूकोज, एमिनो एसिड और बाकी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, साल्ट्स होते हैं, ये सब एब्जॉर्ब किए जाते हैं, हम इसको समझ चुके हैं। During the urine formation, urine बनने के दौरान the two parameters that decide the amount of water that is reabsorbed in the kidney are as following. और दो पैरामीटर जिसको हम समझ चुके हैं जो कि डिसाइड करते हैं कि कितना भी, कितना जो अमाउंट ऑफ वाटर है रीअब्जॉर्ब किया जाएगा किडनी के द्वारा, वो नीचे हम लिख रहे हैं। इसमें है if the body already has a high amount of water, less water will be reabsorbed in the tubule and vice versa. और बी है on how much of dissolved waste there is to be excreted.
Question 25 में रेडिएशन फ्रॉम सन, मतलब यहाँ पे सनलाइट दिया हुआ है और एक प्रिज्म है। इस प्रिज्म से गुजरने के बाद सनलाइट जो है अपने जो कंस्टिट्यूएंट कलर्स होते हैं उसमें बदल जा रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले येलो लाइट निकल रहा है, फिर ब्लू लाइट निकल रहा है। अब आगे देखते हैं इसमें कि state the phenomena observed in the above diagram, कि इस डायग्राम में जो फिनोमेना हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वो क्या है। Explain with reference to the diagram which of the two lights mentioned above will have the higher wavelength. हमको इस डायग्राम के रेफरेंस से बताना है कि इन दोनों लाइट में किसका वेवलेंथ जो है ना वो ज़्यादा होगा, हायर होगा। अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो फिनोमेना क्वेश्चन में पूछा हुआ है वो फिनोमेना एक्चुअल में वाइट लाइट का प्रिज्म से पार होके अपने कंस्टिट्यूएंट कलर्स में कन्वर्ट होना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि वाइट लाइट जो है यहाँ पे वीबीओर में कन्वर्ट हो जा रहा है जब वो प्रिज्म से पार होके बाहर निकल रहा है। तो यहाँ पे बोलता है कि the splitting of light into its component colours is called dispersion. ये जो फिनोमेना है इसको डिस्पर्सन बोला जाता है।
उसके बाद जो सेकंड पार्ट है क्वेश्चन का कि इसमें टू लाइट जो है येलो लाइट और ब्लू लाइट ये मेंशनड है और इसमें पूछ रहा है कि किसका वेवलेंथ ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे ध्यान देंगे आप कि जो रेड का वेवलेंथ है ना वो हमेशा ज़्यादा होता है, वेवलेंथ ज़्यादा होने के कारण इसका स्पीड भी ज़्यादा होता है, इसके कारण तेज़ी से या जल्दी से या सबसे कम समय में प्रिज्म को पार करता है। और सबसे कम वेवलेंथ जो है ना वो वायलेट का होता है, तो इसीलिए इसका स्पीड भी स्लो होता है और ये लेट में इसको पार करता है। तो यहाँ पे देखिए येलो लाइट का जो वेवलेंथ है वो ज़्यादा होगा क्योंकि ये जल्दी पार कर रहा है प्रिज्म को, और ब्लू का वेवलेंथ जो है ना वो कम होगा क्योंकि ये लेट में क्रॉस कर रहा है।
अब इसका आंसर है the phenomena observed in the above diagram is dispersion of light through a prism. हम इसको अच्छे से समझ चुके हैं कि जो फिनोमेना है क्या है, वो डिस्पर्सन ऑफ लाइट है प्रिज्म के द्वारा। इसका फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि the splitting of white light into seven colours on passing through a prism is called dispersion. Second लिखेंगे कि velocity of light is directly proportional to wavelength, yellow light has greater velocity because it passes the prism first, therefore it has a higher wavelength than blue light.
Question 25 है how will you use two identical prisms so that a narrow beam of white light incident on one prism emerges out of the second prism as white light. हमको यहाँ पे बताना है कि किस प्रकार से दो आइडेंटिकल प्रिज्म को हम रखें कि एक प्रिज्म के ऊपर अगर narrow beam of white light माने सफ़ेद प्रकाश जो है पड़ रहा है तो दूसरे प्रिज्म से वो फिर से वाइट लाइट बन के निकले। ड्रा द डायग्राम, और उसके लिए जो डायग्राम है उसको भी हमको बनाना है। अब देखिए सेकेंड प्रिज्म से वाइट लाइट को फिर से पाने के लिए जो एक्सपेरिमेंट सबसे पहले किया था वो आइजैक न्यूटन ने किया था। आइजैक न्यूटन ने क्या किया कि he then placed a second identical prism in an inverted position with respect to the first prism. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो सेकेंड प्रिज्म है वो फर्स्ट प्रिज्म से सिमिलर है, आइडेंटिकल है, लेकिन इन्वर्टेड है, उल्टा है। यहाँ पे वाइट लाइट जब जा रहा है तो अपने कंस्टिट्यूएंट कलर में वो कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन वापस से जो सेकेंड वाला प्रिज्म है उसको वाइट लाइट में वो कन्वर्ट कर दे रहा है। हम इसको आगे देखें तो this allowed all the colours of the spectrum to pass through the second prism. He found a beam of white light emerging from the other side of the second prism. ठीक है, तो इससे उनको पता चला कि जो लाइट है वो सेवन कलर से बना होता है, लेकिन जो हमारे क्वेश्चन में पूछा है उसमें इस डायग्राम को हमको ड्रा करना है और साथ ही साथ हमको ये जो मैंने बताया उसको इसके आंसर में लिखना है।
इसका आंसर लिखेंगे we use two identical prisms, one upright and other inverted to achieve given result. हम दो आइडेंटिकल प्रिज्म को यूज करेंगे, एक सीधा होगा एक उल्टा होगा, जो रिजल्ट हम चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए। Angle of deflections of the two prisms need to be equal and opposite. और जो एंगल ऑफ डिफ्लेक्शंस हैं दोनों प्रिज्म के वो इक्वल और अपोजिट होने चाहिए।
While the first prism splits the light in the seven colours, the second prism combines the spectrum to give white light as the emergent light. तो हम इसको अच्छे से समझ चुके हैं कि पहला प्रिज्म सेवन कलर में जब लाइट को डिवाइड करेगा तो सेकेंड प्रिज्म जो है ना स्पेक्ट्रम को फिर से कंबाइन कर देगा ताकि वाइट लाइट जो है ना वहाँ से इमर्ज हो। और जो डायग्राम इसमें पूछा है वो कुछ इस प्रकार से होगा जो मैंने नीचे ड्रा किया हुआ है। इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा चार पांच बार, तभी एग्जाम में अगर आपसे पूछेगा तो ईजिली आपसे ये ड्रा होगा। इसमें क्या करना है, बहुत ईजी वे में सबसे पहले एक प्रिज्म को आप बना लीजिए ऐसा, और ये डिस्टेंस है उसको नाप लीजिए कितना कितना है। फिर दूसरे प्रिज्म को यहाँ पे बना दीजिए, दो इस प्रकार से लाइन खींच दीजिए और एक इंसिडेंट रे यहाँ पे दीजिए और यहाँ से एक इमरजेंट रे दीजिए। और ये जो रेड और वायलेट है ना, इसको हमेशा याद रखिएगा कि रेड ऊपर में होता है और वायलेट नीचे में होता है। और ये जो है ना एंगल ऑफ प्रिज्म है, ठीक है, और ये स्क्रीन है।
क्वेश्चन 26 है, a lot of waste is generated in neighbourhood. हमारे आस पड़ोस में बहुत सारा कचरा जो है वो पैदा होता है। However almost all of it is biodegradable, लेकिन इनमें से बहुत सारा जो है वो बायोडिग्रेडेबल होता है। What impact will it have on the environment और ह्यूमन हेल्थ। तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है पर्यावरण के ऊपर और ह्यूमन हेल्थ के ऊपर। इस पेज से हम अच्छे से समझ सकते हैं कि managing the garbage we produce, कि जो गार्बेज हम पैदा करते हैं उसको कैसे हम मैनेज करें। तो जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होते हैं वे समय के साथ में सड़ने लगते हैं क्योंकि उसमें बैक्टीरिया काम करता है, और जब वो सड़ते हैं तो बहुत सारा गंदगी और बहुत सारा दुर्गंध जो है ना हमारे आसपास फैलाते हैं। विशेषकर मीथेन गैस वो निकालते हैं जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करता है। और उस मीथेन गैस को हम यूज भी कर सकते हैं अगर हम उसको बायोगैस में कन्वर्ट करें तो। तो जो भी बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होते हैं उनको बायोगैस में कन्वर्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिससे उनका सही ढंग से निपटारा हो, उनका सही यूज हो सके, और जो उनसे लास्ट में वेस्ट निकलेगा उसको हम मैन्योर के रूप में यूज करके सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा सकते हैं। अगर हम ऐसा नहीं करते तो जैसे हम आपसे पास देखते हैं कि जो गार्बेज होता है बायोडिग्रेडेबल होता है उसमें कीड़े पड़ने लगते हैं, गंदगी आने लगती है, बदबू आने लगता है, जो कि इन्वायरमेंट के लिए और ह्यूमन हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है।
अब इसका आंसर है कि excess generation of biodegradable waste can be harmful as, कि जो excess generation of biodegradable waste होता है वो हार्मफुल होता है क्योंकि पहला है its decomposition is a slow process leading to production of foul smell and gases, कि इसका डिकम्पोजिशन जो है ना स्लो प्रोसेस है, जैसे कि हम समझ चुके हैं, इससे बहुत ज़्यादा दुर्गंध और गैस निकलता है। सेकेंड है it can be the breeding ground for germs that create unhygienic conditions, और ये ब्रीडिंग ग्राउंड होता है जर्म्स के लिए जिससे अनहाइजीनिक कंडीशंस क्रिएट होते हैं।
सेक्शन सी में क्वेश्चन 27 का फर्स्ट है, इसमें देखिए केमिकल रिएक्शन दिया हुआ है केमिकल इक्वेशन के फॉर्म में कि यहाँ पे जो रिएक्टेंट हैं ए और बी सी, ये रिएक्शन के बाद ए सी और बी फॉर्म कर रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पे जो रिएक्टेंट्स हैं सेकेंड वाले रिएक्शन में ए बी और सी डी, ये रिएक्शन के बाद ए सी और बी डी का प्रोडक्ट यहाँ पे दे रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है कि identify the types of reaction mentioned above in first and second. तो ये कौन कौन से टाइप ऑफ रिएक्शंस हैं फर्स्ट और सेकंड में, इसको हमको आइडेंटिफाई करना है। Give one example for each type in the form of a balanced chemical equation. और एक एक एग्जाम्पल इन दोनों का हमको बताना है बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन के फॉर्म में। जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया होगा। तो जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है उसको अगर हम देखें तो पहला जो इसमें दिया हुआ है कि ए प्लस बी सी, ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। यहाँ पे इस एग्जांपल से आप समझ सकते हैं कि आयरन जब कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट कर रहा है तो आयरन जो है यहाँ पे कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है और आयरन सल्फेट बन रहा है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है कि iron has displaced और removed another element copper from copper sulphate solution, this reaction is known as displacement reaction. तो पहला जो है ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। इसके कुछ और एग्जाम्पल यहाँ पे दिए हुए हैं कि जिंक जो है वो भी कॉपर सल्फेट से कॉपर को डिस्प्लेस कर देता है और जिंक सल्फेट बनाता है। सिमिलरली लेड भी कॉपर क्लोराइड से कॉपर को डिस्प्लेस करके लेड क्लोराइड बनाता है। और इसका जो सेकेंड है A B plus C D, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। यहाँ पे इस एग्जांपल से आप समझ सकते हैं सोडियम सल्फेट जो है ना रिएक्ट कर रहा है बेरियम क्लोराइड के साथ में, और बेरियम क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करने के बाद ये बना रहा है बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड। यहाँ पे आप इसको अच्छे से समझ चुके होंगे कि the white precipitate of barium sulphate is formed by the reaction of S O four two minus and B A two plus. The other product formed is sodium chloride which remains in the solution. Such reactions in which there is an exchange of ions between the reactants are called double displacement reaction. तो ये जो सेकेंड वाला है वो क्या है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। इसमें जो है एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहा है रिएक्टेंट्स के बीच में।
अब 27 के फर्स्ट एक आंसर में लिखेंगे कि the type of reaction mentioned is displacement reaction, हम समझ चुके हैं। Here A displaces B, example दे देंगे, उसमें से कोई भी एग्जांपल आप दे सकते हैं। मैंने दिया है कि iron plus copper sulphate, iron जब कॉपर सल्फेट से रिएक्ट करता है तो यहाँ पे आयरन सल्फेट और कॉपर बनता है। अब इसके सेकेंड के आंसर में हम लोग लिखेंगे कि the given reaction is double displacement reaction, A B and C D displace each other to form A C and B D. अब एग्जाम्पल यहाँ पे देंगे कि पोटेशियम आयोडाइड जब लेड नाइट्रेट से यहाँ पे रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ पे हमको मिल रहा है पोटेशियम नाइट्रेट और लेड आयोडाइड। याद रखिएगा ये जो केमिकल इक्वेशन जो है ना वो बैलेंस्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि केमिकल इक्वेशन जो है वो बैलेंस्ड है।
क्वेश्चन 28 को ध्यान से देखेंगे। अब इसमें क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन फर्स्ट है identify the gases
evolved at the anode and cathode in the above experimental setup. तो इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप में पूछ रहा है कि कौन-कौन से गैस जो हैं वो एनोड और कैथोड में इवॉल्व होंगे, निकलेंगे। बी है इसमें कि name the process that occurs. ये प्रोसेस जो यहाँ पे हो रहा है उसको क्या बोलते हैं, मैंने ऑलरेडी समझा दिया है, इसको लिखेंगे। Why is it called so, इसको ऐसा क्यों बोला जाता है, इसको भी इसमें लिखना है। और सी है illustrate the reaction of the process with the help of a chemical equation. और ये जो प्रोसेस यहाँ पे हो रहा है उसको एक केमिकल इक्वेशन के थ्रू भी हमको बताना है। इसके फर्स्ट का आंसर होगा, देखिए फर्स्ट का क्वेश्चन है कि the gas evolved at the anode and cathode in the above experimental setup. तो यहाँ पे आप एनसीईआरटी में देख सकते हैं same to same experimental setup को पूछा गया है। और जो पहला क्वेश्चन है उसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है कि chlorine gas is given off at the anode, chlorine gas जो है एनोड पे निकलता है, and hydrogen gas at the cathode, और हाइड्रोजन गैस जो है ना वो कैथोड पे निकलता है। उसके बाद इसका जो सेकंड क्वेश्चन है कि name the process that occurs, why it is called so. तो इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है कि the process is called chlor alkali process because of the products formed chlor for chlorine and alkali for sodium hydroxide. ये जो प्रोसेस है इसको क्लोर एल्कली प्रोसेस कहा जाता है। रीजन बताया गया है कि जो प्रोडक्ट्स बन रहा है उसमें क्लोर जो है ना क्लोरीन के लिए लिया जा रहा है और एल्कली जो है ना वो सोडियम हाइड्रोक्साइड के लिए लिया जा रहा है। और उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन उसमें पूछा है कि illustrate the reaction of the process with the help of a chemical equation. तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ये जो केमिकल इक्वेशन है जहाँ पे सोडियम क्लोराइड वाटर के साथ में रिएक्ट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और एच टू गैस दे रहा है, इसी वाले रिएक्शन को हमको इसके थर्ड के आंसर में लिखना है।
अब क्वेश्चन 28 के ए का आंसर देखिए कि the gas evolved at the anode is chlorine and at the cathode is hydrogen. काफ़ी अच्छे समझ चुके हैं हम लोग। इसका भी है the process is called chlor alkali process, it is called so because the products obtained are alkali, chlorine gas and hydrogen gas. और इसका सी जो है कि two N A C L plus two H two O. तो यहाँ पे देखिए एन ए सी एल और एच टू ओ मिल के क्या बना रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस बना रहे हैं। तो देखिए इसी को सी ऑप्शन में पूछा हुआ है और इसको हमने सी में लिखा हुआ है। तो ये जो पूरा का पूरा अभी हमने ए बी सी लिखा है इसका ये आंसर है।
इसमें क्वेश्चन 29 है the leaves of a plant were covered with aluminium foil, how would it affect the physiology of the plant. तो एक प्लांट है जिसके पत्ते जो हैं एल्यूमिनियम फॉइल से ढक दिए गए हैं, तो इसमें पूछ रहा है कि जो प्लांट का फिजियोलॉजी है वो इससे कैसे प्रभावित होगा या अफेक्ट होगा।
ऑटोट्रोपिक न्यूट्रिशन को अच्छे से पढ़ेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा कि अगर प्लांट के लीव्स को एल्यूमिनियम में ढकने पे उसका फोटोसिंथेसिस जो है ना वो बंद हो जाएगा, और जब फोटोसिंथेसिस बंद हो जाएगा तो उससे क्या होगा कि उसमें कोई ग्लूकोज नहीं बनेगा और कोई भी रेस्पिरेशन जो है ना वो नहीं होगा। उसके बाद क्या होगा कि कोई भी ट्रांसपीरेशन उसमें नहीं होगा, क्योंकि कोई अपवर्ड मूवमेंट वाटर का या मिनरल्स का सॉइल के सॉइल से अपर पार्ट में नहीं होगा, इसीलिए कोई यहाँ पे ट्रांसपीरेशनल पुल नहीं होगा। उसके बाद उसमें कोई भी टेम्परेचर का रेगुलेशन जो है ना लीफ के सरफेस पे नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसको तो हमने एल्यूमिनियम फॉइल से ढक दिया है। तो इसको अगर हम अच्छे से समझें तो इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर जो है ना बहुत ईजी वे में हम लोग कर सकते हैं।
If the leaves of a plant were covered with aluminum foil, it would affect the physiology of the plant in the following way. तो इसका आंसर कैसे लिखेंगे जमा के, ये है no photosynthesis will occur in the leaves, कोई फोटोसिंथेसिस नहीं होगा जैसे कि मैंने समझाया है। No glucose will be made and no respiration will take place, कोई ग्लूकोज नहीं बनेगा, कोई रेस्पिरेशन नहीं होगा। बी है no transpiration will occur, so there would be no upward movement of water और minerals from the soil as there will be no transpirational pull, कोई ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, कोई अपवर्ड मूवमेंट वाटर और मिनरल्स का नहीं होगा, क्योंकि चूँकि वहाँ पे फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है तो कोई भी ट्रांसपिरेशनल पुल नहीं बनेगा। सी है temperature regulation of leaf surface will be affected, और साथ ही साथ जो लीफ सरफेस का टेम्परेचर रेगुलेशन है वो अफेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन 29 का आर है how is lymph an important fluid involve in transportation, कि जो लिम्फ एक इम्पोर्टेंट फ्लूइड है वो किस प्रकार से ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है या इन्वॉल्व रहता है। If lymphatic vessels get blocked how would it affect the human body, elaborate. अगर लिम्फेटिक वेसल्स जो हैं अगर वो ब्लॉक हो जाते हैं तो किस प्रकार से ह्यूमन बॉडी को प्रभावित करेगा, इसको हमको इसमें एलोबरेट करना है। देखिए यहाँ पे लिम्फ में काफ़ी अच्छे से समझाया है कि there is another type of fluid also involve in transportation, कि लिम्फ एक अलग प्रकार का फ्लूइड है जो कि ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व होता है। This is called lymph और tissue fluid. Through the pores present in the walls of capillaries, some amount of plasma, proteins and blood cells escape into intercellular spaces in the tissues to form the tissue fluid or lymph. It is similar to the plasma of blood but colorless and contains less protein. Lymph drains into lymphatic capillaries from the intercellular spaces which join to form large lymph vessels that finally open into larger veins. Lymph carries digested and absorbed fat from intestine and drains excess fluid from extracellular space back into the blood. तो देखिए इस क्वेश्चन के आंसर को अगर इसको हम अच्छे से समझे हुए हैं तो बड़ा आसानी से लिख सकते हैं। चलिए इसके आंसर में हम कैसे लिखें मैं आपको बताता हूँ।
Lymph is an important fluid involve in transportation as, कि लिम्फ जो है एक इंपॉर्टेंट फ्लूइड है जो कि ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व होता है। पहला है It carries digested and absorbed fat from the intestine. ये जो है ना डाइजेस्टेड और एब्जॉर्ब्ड फैट को इंटेस्टाइन से कैरी करता है। सेकेंड है it drains excess fluid from extracellular space back into the blood. ये जो है जो एक्सेस फ्लूइड होता है उसको एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस से फिर से ब्लड में ले जाता है। अब इसका सेकेंड के आंसर में लिखेंगे कि if lymphatic vessel get blocked then it will lead to water retention and poor fat absorption in the body. अगर लिम्फेटिक वेसल जो है ना ब्लॉक हो जाता है तो इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रिटेंशन होने लगेगा बॉडी में और साथ ही साथ जो फैट का एब्जॉर्प्शन है ना वो कम होने लगेगा। It will also lead to nutritional deficiencies, lower immunity and higher waste retention in the body. और ये किसको बढ़ाएगा? न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी को, लोअर इम्यूनिटी को, और ये हायर वेस्ट रिटेंशन बॉडी में जो होगा उसको ये बढ़ाएगा।
क्वेश्चन 30 है, Rohit wants to have an erect image of an object using a converging mirror of focal length 40 centimetre. Rohit जो है एक ऑब्जेक्ट का एक सीधा इमेज, इरेक्ट इमेज बनाना चाहते हैं एक कन्वर्जिंग मिरर के द्वारा, जिसका फोकल लेंथ दिया हुआ है 40 सेंटीमीटर। तो इसमें क्वेश्चन ए है, specify the range of distance where the object can be placed in front of the mirror, justify. तो हमको बताना है कि किस रेंज ऑफ डिस्टेंस में ऑब्जेक्ट को रखा जाए मिरर के सामने में, और साथ ही साथ इसको जस्टिफाई करना है। देखिए क्वेश्चन में काफ़ी अच्छे से घुमाया है, बोला है कन्वर्जिंग मिरर, तो आपको कन्वर्जिंग मिरर को कॉन्वेक्स मिरर से कंफ्यूज नहीं होना है। एक्चुअल में यहाँ पे कन्वर्जिंग मिरर का मतलब है कि कॉन्केव मिरर के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो लास्ट इसका पॉइंट है कि बिटवीन पी एंड एफ, तो यहाँ पे behind the mirror enlarged virtual erect. तो जो कन्वर्जिंग मिरर है या कॉन्केव मिरर है उसमें नेचर ऑफ इमेज जो है ना एक ही बार में वर्चुअल और इरेक्ट होता है, आभासी और सीधा होता है जब ये पोल और फोकस के बीच में होता है ऑब्जेक्ट, और उसी कंडीशन में यहाँ पे वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनता है, बाकी सब में रियल और इन्वर्टेड बनता है। इसको हम यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं जहाँ पे दिया हुआ है कि कौन से पोजीशन पे इमेज कैसा बनता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इमेज है अगर वो वर्चुअल और इरेक्ट बन रहा है तो जो ऑब्जेक्ट है वो किस पोजीशन पे है, फोकस और पोल के बीच में है।
जैसा कि हमने समझा है 30 के एक आंसर में लिखेंगे the object has to be placed between pole and focus between 0 to 40 centimetre. This is because Rohit wants erect image which is only possible when object is placed between focus and pole.
B है इसका कि draw ray diagram to show image formation in this case. तो इसको एक रे डायग्राम के थ्रू भी हमको समझाना है कि किस प्रकार का इमेज जो है इस केस में बन रहा है। देखिए आंसर बी में
इस डायग्राम को अपने को कॉपी में बनाना है, काफ़ी अच्छे से बनाना है। चलिए देखिए मैंने कैसे इसको ड्रा किया है।
आपको यहाँ पे सबसे पहले एक कन्वर्जिंग मिरर या कॉन्केव मिरर को ड्रा कर लेना है। उसके बाद ध्यान रखेंगे कि जो डिस्टेंस फोकस और पोल के बीच का होता है उसे डबल डिस्टेंस जो है ना फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर का होता है। फिर यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट को यहाँ पे रख देना है फोकस और पोल के बीच में। फिर इसके अंदर में माने मिरर के पीछे में आपको एक इरेक्ट इमेज इन लार्ज बनाना है, ए बी से इससे बड़ा बनाना है, ए डैश बी डैश। और यहाँ पे फोकस से जाते हुए एक लाइन यहाँ पे मैच करना है और यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाते हुए एक लाइन यहाँ पे मैच करना है। याद रखिएगा जो रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाता है वो मिरर से टकराने के बाद इसी में वापस आ जाता है, लेकिन जो रे मिरर पे पैरेलल जाता है वो फोकस से जाता हुआ लगता है। तो यहाँ पे दोनों मिलते हैं और यहाँ से फिर हम लोगों को ये जो ऑब्जेक्ट का इमेज है उसको यहाँ पे हम लोगों को ड्रा कर लेना है, जो कि ए डैश बी डैश है।
और इसका सी है state one use of the mirror based on the above kind of image formation. और हमको बताना है कि जो मिरर है कन्वर्जिंग मिरर जो यहाँ पे दिया हुआ है इसका एक यूज ये यहाँ पे दिया है यूजेज ऑफ कॉन्केव मिरर्स माने converging mirrors. Concave mirrors are commonly used in torches, search lights and vehicle headlights to get powerful parallel beams of light. तो देखिए कहाँ पे दे रहा है, टॉर्चेज पे, सर्च लाइट्स पे, व्हीकल हेडलाइट्स पे। They are often used as a shaving mirrors. Shaving mirrors में भी यूज होते हैं to see a larger image of the face. The dentist use concave mirrors to see larger image of the teeth of patients. Large concave mirrors are used to concentrate sunlight to produce heat in solar furnaces. तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे यूजेज जो है ना कॉन्केव या कन्वर्जिंग मिरर्स के दिए हुए हैं और क्वेश्चन में केवल एक यूज हमको पूछ रहा है, तो चलिए इसको लिख लेते हैं।
सर सी में लिखेंगे it used as headlights, solar furnaces, mirrors, shaving mirrors, कि जो इसका यूज होता है वो हेडलाइट्स में होता है, सोलर फर्नेसेस में होता है और शेविंग मिरर्स में होता है। एक ही लिखना है, मैंने तीन लिखा है, आप एक लिख सकते हैं।
क्वेश्चन 31 का ये है, a lens of focal length 5 centimetre is being used by Devashree in the laboratory as a magnifying glass. एक लेंस है जिसका फोकल लेंथ 5 सेंटीमीटर है, उसको देवाश्री यूज कर रही है लेबोरेटरी में मैग्नीफाइंग ग्लास के रूप में। A least distance of distinct vision is 25 centimetre और उसका जो लीस्ट डिस्टेंस है डिस्टिंक्ट विजन का वो 25 सेंटीमीटर है। इसमें क्वेश्चन फर्स्ट है कि what is the magnification obtained by using the glass. तो क्या मैग्नीफिकेशन वो प्राप्त करेगी इस ग्लास को यूज करके।
देखिए जो गिवन है उसको हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। गिवन है कि focal length of lens F equal to 5 centimetre. दूसरा दिया हुआ है least distance of distinct vision. ये जो है ना वो डिस्टेंस होता है जहाँ पे देखने वाले को साफ-साफ दिखता है, मतलब जहाँ पे इमेज फॉर्म होगा। तो सीधी सी है कि ये है distance of image from mirror, जो कि भी होता है small V equal to 25 centimetre इसमें दिया हुआ है।
और बाकी को मानेंगे कि let u is the distance of object from mirror and m equal to magnification. सबसे पहले हम लोगों को लेंस फार्मूला को लिख लेना है, जो कि होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. यहाँ पे हमको एफ का वैल्यू मालूम है, वी का वैल्यू मालूम है, यू का वैल्यू को हमको फाइंड आउट करना है। इसी को हम चेंज करेंगे तो वन अपान यू को इधर ट्रांसफ़र करेंगे और वन अपान एफ को इधर हम लोग ट्रांसफ़र करेंगे। तो one upon U equal to होगा one upon V minus one upon F, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो एफ है वो तो इसमें पॉजिटिव होगा, लेकिन जो वी है ना वो नेगेटिव होगा, क्योंकि वी जो है वो मिरर के अंदर में बन रहा है। तो यहाँ पे इसको पुट करेंगे तो देखिए one upon U equal to होगा वन अपान वी का वैल्यू है ट्वेंटी फाइव, तो नेगेटिव ट्वेंटी फाइव माइनस ये पॉजिटिव रहेगा तो फाइव ही रहेगा, क्योंकि एफ का वैल्यू फाइव सेंटीमीटर है। अब इसका एलसीएम ट्वेंटी फाइव आ गया तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन जा फाइव, तो यहाँ पे माइनस फाइव इक्वल टू होगा minus six divided by twenty five. तो यहाँ पे यू का वैल्यू मिलेगा, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो minus twenty five by six, ठीक है। अब हमको यहाँ पे पूछ रहा है मैग्नीफिकेशन, तो मैग्नीफिकेशन एम इक्वल टू होता है वी अपान यू। अब यहाँ पे वी हमको मालूम है कि माइनस ट्वेंटी फाइव है, तो इसको माइनस ट्वेंटी फाइव ले लेंगे। यू है minus twenty five by six, अरे माइनस माइनस फिर प्लस हो जाएगा, सिक्स ऊपर जाएगा, तो twenty five divided by twenty five into six, तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव इक्वल टू सिक्स। तो मैग्नीफाइंग यहाँ पे कितना मिल गया हम लोगों को, सिक्स मिल गया।
और सेकेंड है she keeps a book at a distance ten centimetre from her eyes and tries to read. वो जो है एक बुक को अपने आंखों के आगे दस सेंटीमीटर रख कर उसको पढ़ना चाहती है। She is unable to read, वो पढ़ नहीं पाती है। What is the reason for this, तो इसका क्या रीजन है?
She is unable to read because the least distance of distinct vision is 25 centimeter and she keeps the book at a distance of 10 centimeter. कि हमको मालूम है कि जो सबसे साफ दिखता है ना वो डिस्टिंक्ट विजन होता है जब डिस्टेंस हम लोग 25 सेंटीमीटर मेंटेन करते हैं, अगर उससे पास में हम रखें तो हमको अच्छे से दिखना बंद हो जाता है। क्योंकि यहाँ पे देवाश्री जो है वो 10 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट को रख रही है, इसीलिए उसको अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है।
इसका बी है Ravi kept a book at a distance of ten centimetre from the eyes of his friend Hari. Ravi जो है ना एक बुक को अपने दोस्त के आंखों के सामने दस सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर रखता है। Hari is not able to read anything written in the book. और हरी जो है ना वो पढ़ने में अक्षम है, जो भी इस किताब में लिखा है, बुक में लिखा है। गिव रीजन्स फॉर दिस, इसके लिए हमको बताना है कि इसका क्या रीजन है।
जैसा कि आंसर हमने देवाश्री के में भी लिखा है, वही आंसर हमको हरी के में भी लिखना है कि Hari is unable to read because the least distance of distinct vision is 25 centimetre and he keeps the book at a distance of 10 centimetre. और जो रीजन देवाश्री के लिए था वही रीजन जो है वो हरी के लिए भी होगा।
क्वेश्चन 32 है, a student fixes a white sheet of paper on drawing board. एक स्टूडेंट जो है ना एक ड्राइंग बोर्ड के ऊपर में एक सफ़ेद कागज़ लगा, लगा रहा है, वाइट शीट ऑफ पेपर को लगा रहा है। He places a bar magnet in the centre and sprinkles some iron filings uniformly around the bar magnet. और इसके सेंटर में वो एक बार मैग्नेट रखता है और इसके चारों तरफ एक समान आयरन फिलिंग्स को डालता है, छिड़कता है। Then he taps gently and observes that iron filings arrange themselves in a certain pattern. उसके बाद उसको धीरे से ठोकता है, टेप करता है और ऑब्जर्व करता है कि जो आयरन फिलिंग्स हैं वो अपने आप को एक सर्टेन पैटर्न में, एक निश्चित आकृति में अरेंज कर लेते हैं। इसमें क्वेश्चन ये है, why do iron filings arrange themselves in a particular pattern, कि जो आयरन फिलिंग्स हैं वो अपने आप को एक पर्टिकुलर पैटर्न में क्यों अरेंज कर लेते हैं, इसका आंसर हमको देना है। बी है, which physical quantity is indicated by the pattern of field lines around the bar magnet. कौन सा फिजिकल क्वांटिटी जो है ना यहाँ पे बताया जा रहा है जो पैटर्न ऑफ फील्ड लाइंस है बार मैग्नेट के चारों तरफ। और इसका सी है, state any two properties of magnetic field lines. हमको दो प्रॉपर्टीज बताना है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के। क्वेश्चन जो है ना एक्टिविटी 13.2 से जस का तस लिया गया है, इसको समझते हैं। इसमें हमको बोला जाता है कि एक वाइट पेपर लेना है, आपने स्कूल में लिया भी होगा और किया भी होगा, जिसको एक ड्राइंग बोर्ड में एक एडहेसिव मटेरियल के द्वारा चिपका देना है और इस प्रकार के एक बार मैग्नेट को उसके सेंटर पर रखना है। फिर उसके चारों तरफ जो लोहे का बुरादा है, आयरन फिलिंग्स है, उसको रख देना है और धीरे धीरे जेंटली बोर्ड को हमको ठोकना है। जब हम ठोकते हैं तो देखते हैं कि जो आयरन फिलिंग्स है ना वो बिल्कुल जैसे कि यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं इस टाइप का शेप वो ले लेते हैं। और ये जो पूरा का पूरा शेप है ना ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बताता है। ठीक है, तो इसको हमने काफ़ी अच्छे से समझा है। तो इसका जो क्वेश्चन ए है जिसमें बोलता है कि why do iron filings arrange themselves in a particular pattern, the magnet exerts its influence in the region surrounding it. तो देखिए इसका रीजन क्या है कि जो मैग्नेट है ना अपने चारों तरफ एक इन्फ्लुएंस को बनाता है, एक रीजन के चारों तरफ बनाता है, उसका एक प्रभाव रहता है। Therefore the iron filings experience a force. इसी कारण से जो आयरन फिलिंग्स है यहाँ पे एक फोर्स को एक्सपीरियंस करते हैं। जैसे कि हमको मालूम है कि मैग्नेट जो है वो लोहे को या आयरन को खींचता है, सेम वही फोर्स ये लोग भी महसूस करते हैं। The force thus exerted makes iron filings to arrange in a pattern. तो जो फोर्स ये फील करते हैं उसी कारण जो आयरन फिलिंग है ना वो इस पैटर्न में आ जाते हैं जिस पैटर्न पे यहाँ पे हमको दिखाई दे रहे हैं। ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ना इसके सेकेंड क्वेश्चन का ही आंसर है कि which physical quantity is indicated by the pattern of field lines around the bar magnet, तो है मैग्नेटिक फील्ड। लास्ट क्वेश्चन में पूछता है कि state any two properties of magnetic field lines. तो इसके दो प्रॉपर्टीज क्या होते हैं कि यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहीं से इसका प्रॉपर्टी साफ दिख रहा है।
कि ये जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है इसमें डेंसर होता है, यहाँ पे ज़्यादा घना है। साथ ही साथ ये जो है ना नॉर्थ से साउथ की तरफ जाता है और कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता। अब देखिए इसके आंसर में लिखेंगे कि the iron filings arrange themselves in a particular pattern because in a magnetic field they behave like tiny magnets. The magnetic force experienced by these tiny magnets make them align themselves along the direction of field lines. अब इसके आंसर बी में लिखेंगे कि magnetic field produced by the bar magnet is the physical quantity which is indicated by the pattern of field lines around the bar magnet. अब इसके आंसर सी में लिखेंगे two properties of magnetic field lines are as following. इसमें का पहला प्रॉपर्टी ये है they never intersect each other, जैसे कि मैंने एक्सप्लेन किया है, और बी है they are closed curves. Question 32 का आर है a compass needle is placed near a current carrying wire. State your observations for the following cases and give reasons for the same in each case. एक कंपास नीडल जो है उसको करंट कैरिंग वायर के पास में रखा जाता है। हमको ऑब्जर्वेशन को देखकर जो कि इस फॉलोइंग केसेस में क्या-क्या होंगे, साथ ही साथ उसका रीज़न बताना है ईच केस में कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो इसमें ऑप्शन ए है कि magnitude of electric current in wire is increased, जो इलेक्ट्रिक करंट का मैग्नीट्यूड है वायर में वो बढ़ रहा है, तो जो कंपास नीडल है उसके ऊपर क्या इफेक्ट आएगा कि you find that the deflection in the needle also changes. In fact if the current is increase the deflection also increases. तो अगर करंट बढ़ता है तो जो डिफ्लेक्शन है ना वो भी बढ़ता है। अब इसका आंसर ए में लिखेंगे if magnitude of electric current in wire is increased then the deflection in the compass needle increases as magnetic field of the current carrying conductor is directly proportional to current flowing through it. चूँकि जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसी कारण ये बढ़ेगा। बी है the compass needle is displaced away from the wire. अरे जो कंपास नीडल है उसको वायर से दूर ले जाने पर उसके ऊपर क्या प्रभाव आएगा। अगर कंपास नीडल को वायर से दूर ले जाया जाता है तो इसमें लिखा है देखिए कि what happens to the deflection of needle if the compass is moved away from the copper wire but the current through the wire remains the same. अब इसको हम ऑब्जर्व करते हैं तो हमको मिलता है कि the deflection in the needle decreases, कि अगर हम दूर ले जाते हैं तो जो डिफ्लेक्शन होता है नीडल में वो कम होने लगता है। इसके कारण हम क्या इससे अनुमान लगा सकते हैं कि thus the magnetic field produced by a given current in the conductor decreases as the distance from it increases. तो जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रहा है, जो करंट है उसके द्वारा जो करंट में फ्लो हो रहा है वो डिक्रीज होने लगता है जैसे जैसे हम डिस्टेंस को, जो मैग्नेटिक कंपास है या नीडल है उसको हम उससे दूर ले जाते हैं या डिस्टेंस को हम बढ़ाते हैं। तो इसी को आगे में लिखा है कि concentric circles representing the magnetic field around a current carrying straight wire becomes larger and larger as we move away from it. तो जैसे जैसे डिस्टेंस हम बढ़ाते जाते हैं तो ये जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल है ये बड़ा से बड़ा बनने लगता है। रीजन क्या है कि वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कम होने लगता है। इसका आंसर बी है, if the compass needle is displaced away from the wire then the deflection in the needle decreases as the magnetic field is inversely proportional to the perpendicular distance from the wire. Question 33 है, why is damage to the ozone layer a cause for concern. कि जो ओजोन लेयर के ऊपर डैमेज है वो चिंता का विषय क्यों है। Why are its causes and what steps are being taken to limit this damage. और ये क्यों हो रहा है और क्या स्टेप जो हैं इस डैमेज को कम करने के लिए लिए जा रहे हैं। देखिए ओजोन लेयर के इम्पोर्टेंस को स्पेस से काफ़ी अच्छे से हम समझ सकते हैं कि ozone performs an essential function. It shields the surface of the earth from ultraviolet UV radiation from the sun. This radiation is highly damaging to organisms. For example, it is known to cause skin cancer in human beings. तो देखिए ओजोन लेयर जो है ना बहुत ही इम्पोर्टेंट फंक्शन करता है अपर एटमॉस्फेयर में, क्योंकि ये हमको बचाता है अल्ट्रावायलेट रेस से जो सन से आते हैं। और ये रेडिएशन जो होते हैं, जो अल्ट्रावायलेट रेस होते हैं, ये ह्यूमन बींग्स में कैंसर पैदा करते हैं, खासकर स्किन कैंसर। इसके आगे में देखिए, the amount of ozone in the atmosphere began to drop sharply in the nineteen eighties. इसका सेकेंड क्वेश्चन जो है कि what are its causes and what steps are being taken to limit this damage. तो इसके आंसर यहाँ से शुरू होता है कि ओजोन का जो एटमॉस्फेयर में ड्रॉपिंग है वो 1980 से शुरू हुआ है। This decrease has been linked to synthetic chemicals like chlorofluorocarbon C F Cs which are used as refrigerants and in fire extinguishers. तो इसका रीज़न क्या था कि जो बहुत ज़्यादा यूज हो रहा था सी एफ सी का, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का, कहाँ कहाँ पे रेफ्रिजरेंट के फॉर्म में और फायर एक्सटिंग्विशर्स के फॉर्म में। अब इसका देखिए उपाय क्या किया गया, तो in 1987 the United Nations Environment Programme UNEP succeeded in forging an agreement to freeze CFC production at 1986 levels. तो 1987 में जो यूनाइटेड नेशंस का एक डिपार्टमेंट है समझिए यूएनईपी, वो सक्सेस हो जाता है सभी कंट्री को एग्री करवाने में कि जो सीएफसी का प्रोडक्शन है वो 1986 के लेवल पे बना रहे। It is now mandatory for all the manufacturing companies to make CFC free refrigerators throughout the world. अब ये अनिवार्य हो गया है कि सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो है ना वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन से फ्री रेफ्रिजरेटर बनाएं पूरी की पूरी दुनिया में।
आंसर 33 में लिखेंगे कि damage of the ozone layer is a cause for concern because the ozone layer shields the surface of earth from harmful UV radiations from the sun which cause skin cancer in human beings. हम इसको समझ चुके हैं।
आगे लिखेंगे कि synthetic chemicals like chlorofluorocarbon C F C which are used as refrigerants and in the fire extinguishers are the main reason for the depletion of ozone layer. Steps taken to limit this damage. तो क्या क्या स्टेप्स लिए गए हैं यहाँ पे लिखेंगे इसको कि many developing and developed countries have signed and are obeying the directions of UNEP, United Nations Environment Programme, to freeze or limit the production and usage of CFCs at 1986 levels.
Section D में क्वेश्चन 34 है, Srishti heated ethanol with the compound A in presence of a few drops of concentrated sulfuric acid and observed a sweet smelling compound B is formed. तो यहाँ पे सृष्टि जो है ना वो एथेनॉल को एक कंपाउंड ए के साथ में few drops of concentrated sulphuric acid H two S O four के प्रेजेंस में गर्म कर रही है और ऑब्जर्व करती है कि ये कंपाउंड बी बना हुआ है जिसका स्मेल जो है ना काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्वीट है। When B is treated with sodium hydroxide it gives back ethanol and a compound C. और ये जो कंपाउंड बी है उसको फिर से सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करने पर ये एथेनॉल वापस दे देता है और उसके साथ में कंपाउंड सी भी देता है। अब इससे रिलेटेड थ्री क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन ए बोलता है कि आइडेंटिफाई ए एंड सी, तो इसमें ए और सी को आइडेंटिफाई करना है। बी है give one use each of compounds A and B, और बी में हमको बताना है कि जो यूजेज है कंपाउंड्स ए और बी का। और सी है write the chemical reactions involve and name the reactions. जो केमिकल रिएक्शंस इसमें इन्वॉल्व हुआ है उसको हमको लिखना है और जो रिएक्शंस हैं उनके नाम को भी लिखना है। जो ए है वो एथेनोइक एसिड है। इस रिएक्शन में आप देख सकते हैं कि एथेनोइक एसिड जब एथेनॉल से रिएक्ट कर रहा है, यहाँ पे एसिड जो लिखा है वो concentrated H two S O four है या कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड है उसके प्रेजेंस में, तो यहाँ पे जो कंपाउंड बी है वो ईस्टर बना रहा है और वाटर यहाँ पे निकल रहा है। और जो ईस्टर है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट कर रहा है तो एथिल अल्कोहल फिर से हमको मिल रहा है और साथ में मिल रहा है सोडियम एथेनोएट, या जिसको कॉमनली हम सोडियम एसीटेट बोलते हैं, या जिसका केमिकल फार्मूला है C H three C O N H. तो देखिए यहाँ पे ए हो गया है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड और जो सी है वो सोडियम एथेनोएट है या सोडियम एसीटेट है। यहाँ पे कंपाउंड ए जो है ना वो एथेनोइक एसिड है और कंपाउंड बी एस्टर है। तीस पेज में एस्टर के यूजेज दिया हुआ है। Ester used in making perfumes, ये परफ्यूम बनाने के काम आता है, एंड एज फ्लेवरिंग एजेंट्स, और ये फ्लेवरिंग एजेंट्स के रूप में भी काम आता है। एथेनोइक एसिड को सामान्य तौर पे एसिटिक एसिड के नाम से जाना जाता है, कॉमनली कॉल्ड एसिटिक एसिड, और ये कार्बोक्सिलिक एसिड के ग्रुप को बिलोंग करता है। इसका five to eight percent solution जो है वाटर के साथ में विनेगर कहलाता है और विनेगर का वाइडली यूज होता है पिकल्स के प्रिजर्वेटिव के फॉर्म में, अचार को सुरक्षित रखने के रूप में।
थर्ड में फर्स्ट जो रिएक्शन इन्वॉल्व है इसमें वो है एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन। एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन में एथेनोइक एसिड एथेनॉल के साथ रिएक्ट करता है in the presence of concentrated H two S O four और यहाँ पे ईस्टर फॉर्म करता है और वाटर रिलीज करता है। और दूसरा जो रिएक्शन है वो है सैपोनिफिकेशन रिएक्शन। सैपोनिफिकेशन रिएक्शन में जब ईस्टर को एन ओ एच के साथ रिएक्ट करवाया जाता है, यहाँ पे आप स्क्रीन में देख रहे हैं, तो फिर से हमको एथिल अल्कोहल मिलता है और इसके साथ में सोडियम एथेनोएट या जिसका कॉमन नेम सोडियम एसीटेट है वो हमको यहाँ पे मिलता है।
आंसर शीट में इसके आंसर को हमको लिखना है कि when carboxylic acids react with concentrated H two S O four it gives ester, ester smell is sweet. ठीक है, कि जब कार्बोक्सिलिक एसिड रिएक्ट करता है कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर से तो ईस्टर देता है, हम समझ चुके हैं रिएक्शन को। और ईस्टर का जो स्मेल होता है ना वो स्वीट होता है। अब इसका ए वाला आंसर लिखेंगे कि here A is ethanoic acid, जो हम इसमें समझ चुके हैं अभी, and C is sodium salt of ethanoic acid, और सी जो है ना वो sodium salt of ethanoic acid है। इसके बाद इसके आंसर बी में हम लोग लिखेंगे कि compound A is used as vinegar in preservatives in pickles, और जो कंपाउंड ए है जो कि एथेनोइक एसिड का एक रूप है विनेगर, वो यूज किया जाता है पिकल्स के रूप में प्रिजर्वेटिव के फॉर्म में। और compound B used for making perfumes and flavouring agent, इसको भी हम समझ चुके हैं। और इसका सी देखिए, सी में जो पहला रिएक्शन है वो है एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन। इसमें एथेनोइक एसिड एथेनॉल के साथ रिएक्ट कर रहा है कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में, तो यहाँ पे ईस्टर बन रहा है और वाटर आ रहा है। दूसरा जो रिएक्शन है वो सैपोनिफिकेशन रिएक्शन है, जिसमें ईस्टर जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करके एथिल अल्कोहल को वापस बना ले रहा है और सोडियम एसीटेट यहाँ पे फॉर्म कर रहा है।
34 के आर में क्वेश्चन ये है कि what is the role of concentrated sulphuric acid when it is heated with ethanol at 443 kelvin, give the reaction involve. क्या रोल होता है कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का जब इसको एथेनॉल के साथ में गर्म किया जाता है 443 केल्विन पे, और जो रिएक्शन है उसको यहाँ पे लिखना है। इसी का बी है Resu by mistake forgot to label the two test tubes containing ethanol and ethanoic acid. Resu जो है गलती से भूल जाता है दो टेस्ट ट्यूब को जिसमें एथेनॉल और एथेनोइक एसिड होते हैं, उसको लेबल करना या उसमें नाम लिखना, दोनों उसको समझ में नहीं आता कि किसमें एथेनॉल है और किसमें एथेनोइक एसिड है। Suggest an experiment to identify the substances correctly. हमको उसको सजेस्ट करना है कि किस एक्सपेरिमेंट से वो जान सकता है कि किसमें एथेनॉल है और किसमें एथेनोइक एसिड है। Illustrate the reactions with the help of chemical equations. के जो रिएक्शंस हो रहा है उसको केमिकल इक्वेशंस के हेल्प से हमको बताना है।
अब इसका आंसर ए में लिखेंगे कि concentrated sulphuric acid Acts as a dehydrating agent when it is heated with ethanol at 443 Kelvin. कि जो कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड होता है एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में काम करता है जब इसको हम गर्म करते हैं एथेनॉल के साथ में 443 केल्विन पे। रिएक्शन को लिखेंगे कि the reaction involve is dehydration of alcohol. इसमें जो एल्कोहल का डिहाइड्रेशन होता है, डिहाइड्रेशन माने एल्कोहल से एच टू ओ बाहर निकलता है। तो यहाँ पे देखिए एथिल एल्कोहल है C two H five O H, जब ये कंसनट्रेटेड एच टू फोर के प्रेजेंस में 443 केल्विन पे हीट किया जाता है तो यहाँ पे एथिन बन रहा है और वाटर जो है यहाँ पे रिलीज हो रहा है एच टू ओ। अब इसी का सेकेंड का आंसर बी में देखेंगे कि Resu can differentiate ethanol and ethanoic acid by reaction with sodium carbonate bicarbonate with the samples. तो देखिए रेसू जो है ना डिफ्रेंशिएट कर सकता है एथेनॉल को और एथेनोइक एसिड को सोडियम कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में रिएक्शन करवा के। Ethanol will not react, ethanol जो है ना सोडियम कार्बोनेट सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में बिल्कुल रिएक्ट नहीं करता। Whereas ethanoic acid will give brisk effervescence fizz bubbles, जबकि एथेनोइक एसिड जो है ना ब्रिस्क इफरविसेंस देता है जिसमें फिज और बबल्स होते हैं। अब रिएक्शन यहाँ पे देखिए, the corresponding reactions are given as, ये जो रिएक्शंस हो रहे हैं उन, उनको हमको ऐसा लिखना है। यहाँ पे two C H three C O H ethyl alcohol react कर रहा है सोडियम कार्बोनेट के साथ में, N A twice C O thrice के साथ में। यहाँ पे सोडियम एसीटेट बन रहा है, वाटर बन रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे बाहर निकल रहा है। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे बाहर निकल रहा है ना वही फीज और बबल्स बनाता है। दूसरा, जब एथेनोइक एसिड यहाँ पे रिएक्ट कर रहा है सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में तो यहाँ पे सोडियम एसीटेट फिर से बन रहा है, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है। तीन दोनों ही केस में देखिए ये जो एथेनोइक एसिड है वो रिएक्ट कर रहा है सोडियम कार्बोनेट के साथ में और सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में, जबकि जो एथेनॉल है वो रिएक्ट बिल्कुल नहीं करता। तो इससे आसानी से रेसू जो है ना पहचान लेगा कि कौन सा एथेनॉल है और कौन सा एथेनोइक एसिड है।
क्वेश्चन 36 है, the diagram above is a schematic diagram of household circuit. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक हाउस होल्ड सर्किट का एक सिमेटिक डायग्राम दिया हुआ है। The house shown in the above diagram has 5 usable spaces where electrical connections are made. और ये घर जो यहाँ पे दिखाया गया है, यहाँ पे आप गिन सकते हैं 1 2 3 4 5 यहाँ पे ऐसे जगह हैं जहाँ पे इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस बने हुए हैं। For this house the mains have a voltage of 220 volt and the net current coming from the mains is 22 ampere. तो इस घर के लिए जो वोल्टेज है वो 220 वोल्ट है और जो करंट है मेंस से जो आ रहा है वो 22 एम्पियर का है। तो इसमें क्वेश्चन ये है कि what is the mode of connection to all the spaces in the house from the mains, कि जो मोड ऑफ कनेक्शंस है सारे स्पेसेस में घर में जो कि मेंस से आ रहा है वो कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे जो कनेक्शंस हैं उसके सेम सिरे, जैसे कि सिरा ए है वो यहाँ पे एक साथ जुड़ा हुआ है और बाकी जो हिस्से हैं यहाँ पे सिरे बी से जुड़े हुए हैं। तो ये कौन सा कनेक्शन होगा? ये होगा पैरेलल कनेक्शन, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन में सेम सिरे जुड़े हुए होते हैं। और ऐसे भी इसको याद रखिएगा कि जो हाउसिंग में कनेक्शन होता है घर में वो पैरेलल कनेक्शन ही होता है।
अब 36 के आंसर में लिखेंगे कि the mode of connection to all the spaces in the house from the mains is parallel. अब इसका क्वेश्चन भी देखिए कि the spaces 5 and 4 have the same resistance and spaces 3 and 2 have respective resistance of 20 ohm and 30 ohm. तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो 5 और 4 प्लेसेस है इसमें के जो रेसिस्टेंस सेम है और स्पेसेस 3 और 2 के जो रेसिस्टेंस हैं वो 20 ओम और 30 ओम है। स्पेस 1 है जो resistance double that of space 5 और स्पेस 5 में जो रेसिस्टेंस है उससे डबल रेसिस्टेंस जो है ना स्पेस 1 के पास है। तो what is the net resistance for space 5, तो स्पेस 5 के लिए नेट रेसिस्टेंस क्या होगा। तो देखिए ये जो है ना एक पैरेलल कनेक्शन का क्वेश्चन है। इसमें मान लीजिए हम लोग 5 और 4 को एक्स ओम मानते हैं तो 1 जो है ना टू एक्स ओम हो जाएगा और पैरेलल कनेक्शन को यूज करके फिर स्पेस 5 पे हम जो रेसिस्टेंस है उसको फाइंड आउट कर लेंगे।
क्योंकि ये जो कनेक्शन है हाउस होल्ड कनेक्शन वो पैरेलल होता है, तो इसको हम इस डायग्राम से काफ़ी इजी वे में समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैरेलल कनेक्शन का डायग्राम बनाया हुआ है, ये स्पेस 1 का रेसिस्टेंस है और उसी प्रकार से 2 3 4 5 के रेसिस्टेंस को यहाँ पे मैंने पैरेलल कनेक्शन में अरेंज किया है, जो कि 220 वोल्ट के एसी मेंस के सप्लाई से कनेक्टेड है और एसी मेंस से जो करंट निकल रहा है वो 22 एम्पियर का निकल रहा है। फिर इस क्वेश्चन में 5 और 4 का जो रेसिस्टेंस है वो सेम है बोला है, लेकिन दिया नहीं है। उसको हम यहाँ पे मानेंगे कि let resistance of space 5 and 4 be x ohms respectively. इसके बाद यहाँ पे बोलता है क्वेश्चन में कि जो स्पेस 1 का रेसिस्टेंस है वो स्पेस 5 के रेसिस्टेंस से दो गुना है, इसीलिए हो जाएगा टू एक्स ओम्स। और इसमें दिया है resistance of space 2 equal to 30 ohms और resistance of space 3 equal to 20 ohms. और यहाँ पे करंट हमको दिया हुआ है 22 एम्पियर का और वोल्टेज दिया हुआ है 220 वोल्ट का। तो मान लीजिए यहाँ पे टोटल जो रेसिस्टेंस है वो कैपिटल आर है, तो यहाँ पे लिख लेंगे total resistance equal to capital R. अब हमको मालूम है ओम्स लॉ से R equal to V by I होता है, तो इसी को यूज करेंगे हम लोग। अब यहाँ पे देखिए जो पैरेलल कनेक्शन में जो टोटल रेसिस्टेंस है one upon R equal to क्या होगा, वन अपान इसको आर वन ले लीजिए plus one upon R two ले लीजिए plus one upon R three ले लीजिए plus one upon R four ले लीजिए plus one upon R five, है ना। यहाँ पे R one, R two, R three, R four और आर फाइव जो है ना वो रेसिस्टेंसेस हैं 1 2 3 4 और 5 स्पेसेस के। अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो वन अपान आर वन जो है, आर वन यहाँ पे दिया हुआ है टू एक्स, इसको हम माने हुए हैं। आर टू जो है यहाँ पे 30 ओम है, आर थ्री ट्वेंटी है, आर फोर एक्स होगा
और आर फाइव जो है ना ये आपका one upon A B X होगा। और यहाँ पे आर को हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वी का जो वोल्टेज है टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट है और एम्पियर ट्वेंटी टू है, तो ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू जीरो, तो यहाँ पे हमको मिलेगा टेन ओम। तो इसका इक्विवेलेंट हमको रेसिस्टेंस कितना मिला टेन ओम, इसको हम यहाँ पे पुट करेंगे तो हो जाएगा one upon ten ohm equal to इन सब का जो एलसीएम है वो आ जाएगा, देखिए इनका एलसीएम आएगा thirty x, sorry sixty x आएगा ये, क्योंकि थर्टी टू जो सिक्सटी और सिक्सटी से सारे के सारे ये डिवाइड हो जाएंगे। अब इसको देखिए टू एक्स को सिक्सटी एक्स से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमको मिलेगा थर्टी प्लस यहाँ पे मिलेगा टू एक्स प्लस यहाँ पे थ्री एक्स प्लस यहाँ पे सिक्सटी प्लस यहाँ पे सिक्सटी मिलेगा। ठीक है, इसको आगे जाके सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे होगा one upon ten equal to, इसको ऐड करेंगे तो सिक्सटी सिक्सटी वन ट्वेंटी और thirty one fifty plus five x divided by sixty x. ठीक है, और इस जीरो को इससे हम लोग काट सकते हैं, जीरो से जीरो कट गया। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आर लिख के six x equal to one fifty plus five x. अब फाइव एक्स को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा six x minus five x equal to one fifty, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा वन फिफ्टी ओम। ठीक है, तो हमको एक्स का वैल्यू यहाँ पे क्या मिला वन फिफ्टी ओम। और क्वेश्चन में पूछ रहा है कि what is the net resistance for space five, तो स्पेस फाइव और फोर दोनों का नेट रेसिस्टेंस सेम है जो कि है वन फिफ्टी, इसको आंसर में हम लोग लिख लेंगे। तो resistance of space five equal to one fifty ohm.
अब इसमें क्वेश्चन सी है कि what is the current in space three, space three में जो है ना करंट कितना होगा। तो देखिए जो डायग्राम हमने बनाया हुआ है उसके हेल्प से स्पेस थ्री में जो करंट है उसको इजीली हम फाइंड आउट कर लेंगे।
सी में देखिए यहाँ पे स्पेस थ्री में जो रेसिस्टेंस है वो ट्वेंटी ओम का है। अब इसमें हमको पूछ रहा है कि यहाँ पे करंट कितना फ्लो होगा और जो वोल्टेज है चूँकि पैरेलल है तो इसका वोल्टेज जो है टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट होगा। ठीक है, तो फार्मूला क्या होगा, आई थ्री लिख देते हैं क्योंकि स्पेस थ्री के लिए करंट है, इक्वल टू वी बाई यहाँ पे आर थ्री लिख देते हैं क्योंकि आर थ्री स्पेस थ्री का रेसिस्टेंस है। तो वी का वैल्यू यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी वोल्ट है और आर थ्री जो है वो ट्वेंटी है। जीरो से जीरो कटा टू वन जा टू वन जा टू वन जा इक्वल टू इलेवन एम्पियर। ठीक है, तो जो स्पेस थ्री है ना उसमें जो करंट फ्लो होगा वो इलेवन एम्पियर का होगा।
इसको यहाँ पे लिखेंगे कि the current in space 3 equal to 11 ampere.
इसमें क्वेश्चन डी है, what should be placed between the main connection and the rest of the house electrical appliances to save them from accidental high electric current. क्या चीज़ जो है बीच में हम डाल सकते हैं मेन कनेक्शन और बाकी rest of the house connection से या इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस से, ताकि एक्सीडेंटल हाई करंट आ जाए, हाई इलेक्ट्रिकल करंट आ जाए, उससे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को बचाया जा सके।
अब इसका आंसर डी में लिखेंगे कि electric fuses MCB should be placed between the main connection and the rest of the houses electrical appliances to protect them from sudden surges in electric current.
Question 35 का यह है, why is it not possible to reconstruct the whole organism from a fragment in complex multicellular organisms. एक फ्रेगमेंट से पूरे के पूरे ऑर्गेनिज्म को रिकंस्ट्रक्ट करना क्यों पॉसिबल या संभव नहीं है कॉम्प्लेक्स मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। देखिए मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में रिकंस्ट्रक्शन जो है ना होल ऑर्गेनिज्म का फ्रेगमेंट से इसलिए पॉसिबल नहीं होता क्योंकि यहाँ पे दिया है कि all multicellular organism they can not simply divide cell by cell, क्योंकि ये सिंपली सेल बाय सेल से डिवाइड नहीं हो सकते। The reason is that many multicellular organisms as we have seen are not simply a random collection of cells, कि बहुत सारे जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये केवल और केवल रैंडम कलेक्शन ऑफ सेल्स नहीं है। Specialized cells are organized as tissues and tissues are organized into organs. इसमें जो स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं वो टिश्यू के रूप में ऑर्गेनाइज होते हैं और टिश्यू बाद में जाके ऑर्गन के रूप में ऑर्गेनाइज होते हैं, which then have to be placed at definite positions in the body, और उसके बाद एक डेफिनेट पोजीशन में बॉडी में प्लेस्ड होते हैं। In such a carefully organized situation cell by cell division would be impractical. और इस प्रकार का बहुत ही केयरफुली जो ऑर्गेनाइज्ड सिचुएशन होता है इसमें हम बोले कि इंडिपेंडेंट होकर सेल बाय सेल डिवीजन हो, ये बिल्कुल भी इम्प्रैक्टिकल होगा, पॉसिबल नहीं होगा।
इसके आंसर में लिखेंगे it is not possible to reconstruct the whole organism from a fragment in complex multicellular organisms because multicellular organisms are not simply a random collection of cells. Specialized cells are organized as tissues and tissues are organized into organs, which then have to be placed at definite positions in the body. Therefore, cell by cell division with different structures and functions would be impractical.
इसका क्वेश्चन बी है, sexual maturation of reproductive tissues and organs are necessary link for reproduction, elucidate. कि जो सेक्सुअल मैचुरेशन होता है रिप्रोडक्टिव टिश्यूज़ का और ऑर्गन्स का, ये रिप्रोडक्शन के लिए एक नेसेसरी लिंक है, इसको हमको इलूसिडेट करना है। देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे समझाया है कि the whole new set of changes occurs that can not be explained simply as body enlargement. इनको हम बॉडी इनलार्जमेंट नहीं बोल सकते, नए नए फीचर इसमें बनते हैं, नए नए बॉडी के प्रोपोर्शन चेंज होने लगते हैं और नए सेंसेशन बनने लगते हैं।
रिप्रोडक्शन के लिए स्पेशलाइज्ड जर्म सेल्स पैदा होने लगते हैं बॉडी में, जब हमारा बॉडी का ग्रोथ एडल्ट साइज तक हो जाता है और जनरल बॉडी ग्रोथ जो है ना स्लो डाउन होने लगता है। पूरे के पूरे बॉडी में नए किस्म के चेंज होने लगते हैं। और ये जो चेंज कब होते हैं, जब हमारा बॉडी जो है प्यूबर्टी की तरफ जाने लगता है एडोलसेंस के पीरियड में। इसमें जो चेंज बॉयज़ और गर्ल्स में होते हैं तो कुछ चेंज दोनों में कॉमन होते हैं, जैसे कि आर्म पीट पे बाल आना, और कुछ चेंज जो है ना दोनों में अलग-अलग होने लगते हैं, जैसे कि लड़कियों में जो ब्रेस्ट टिप होता है निप्पल, उसके स्किन का डार्क होना, उनमें मेंस्ट्रुएशन आना, और लड़कों में नया थिक हेयर, हेयर ग्रोथ होना फेस पे और उनके वॉइस का क्रैक होना।
अब इसका आंसर में लिखेंगे कि sexual maturation of reproductive tissues is a necessary link for reproduction because of the need for specialized cell called germ cells to participate in sexual reproduction. The body of the individual organism has to grow to its adult size. The rate of general body growth begins to slow down. Reproductive tissues begin to mature. A whole new set of changes in the appearance of the body takes place, like change in body proportions, new features appear. The period during adolescence is called puberty. There are also changes taking place that are different between boys and girls. In girls, breast size begins to increase with darkening of the skin of the nipples at the tips of the breast. Also, girls begin to menstruate at around this time. Boys begin to have new thick hair growth on the face and their voices begin to crack.
35 के आर में क्वेश्चन ये है, how are variations useful for species if there is drastic alteration in the niches. कि निचेज में ड्रास्टिक अल्ट्रेशन होने पे जो वेरिएशन होता है वो काहे यूजफुल होता है स्पीसीज के लिए।
इसके आंसर में लिखेंगे कि variations are useful for species if there is drastic alteration in the niches, as if the niches. इसके आंसर में लिखेंगे कि variations are useful for species if there is drastic alteration in the niches, as if the niche were drastically alterated the population could be wiped out. तो देखिए वेरिएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर स्पीसीज जो है उसमें ड्रास्टिक या ड्रामेटिक अल्ट्रेशन हो रहा है उसके नीचेज में, और जब नीचे जो है ना ड्रास्टिकली अगर अल्ट्रेट हो जाएंगे तो इससे क्या होगा कि जो उनका पूरा का पूरा जनसंख्या या पॉपुलेशन है वो खत्म हो जाएगा। However, if some variations were to be present in a new individuals in these populations, there would be some chance for them to survive. लेकिन अगर वेरिएशन होगा, जो भी ड्रास्टिक चेंज हो रहा है उसको फेस करने के लिए कुछ इंडिविजुअल्स में उसी पॉपुलेशन में, तो उनके पास चांस होगा सर्वाइव करने का या बचने का। Variation is thus useful for the survival of the species over time. इसी कारण से वेरिएशन जो है ना काफ़ी लाभकारी होता है एक स्पीसीज के लिए लंबे समय में सर्वाइवल करने के लिए।
35 के आर में क्वेश्चन बी है, explain how the uterus and placenta provide necessary conditions for proper growth and development of the embryo after implantation. Implantation के बाद में एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के लिए यूटेरस और प्लेसेंटा कैसे नेसेसरी कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं प्रॉपर ग्रोथ के लिए, इसको हमको इसमें एक्सप्लेन करना है।
अब इसके आंसर को लिखेंगे कि after fertilization and formation of the embryo, fertilization होने के बाद और एम्ब्रियो बनने के बाद the uterus is prepared to receive the embryo and to support the development of the foetus. जो यूटेरस होता है वो अपने आप को प्रिपेयर करता है एम्ब्रियो को रिसीव करने के लिए और साथ ही साथ जो फोटस या भ्रूण होता है उसके डेवलपमेंट को सपोर्ट करने के लिए। The lining of the uterus thickens and is richly supplied with blood to nourish the growing embryo. और जो लाइनिंग होता है यूटेरस में वो मोटा होने लगता है और ब्लड को रिचली सप्लाई करने लगता है ताकि जो एम्ब्रियो ग्रो होता है उसको नरिश कर सके, उसको पोषण दे सके। The embryo gets nutrition from the mother's blood with the help of placenta. और प्लेसेंटा के हेल्प से एम्ब्रियो जो है न्यूट्रिशन या पोषण प्राप्त करता है माता के ब्लड से। It is embedded in the uterine wall. और ये जो है ना यूटेरिन वॉल में एम्बेडेड होता है, जुड़ा होता है। It contains villi on the embryo side of the tissue. और इसमें विली होता है, विली जो पोषण को चूसने वाले बाल टाइप के प्रोजेक्शंस होते हैं, एम्ब्रियो के साइड में ये होता है उसके टिश्यू में। On the mother side are blood spaces which surround the villi. और मदर के साइड में ब्लड स्पेसेस होते हैं जिसमें विली सराउंडेड होता है। This provides a large surface area for glucose and oxygen absorption by villi to pass from mother to the embryo. इससे एक लार्ज सरफेस एरिया मिलता है ग्लूकोज और ऑक्सीजन के एब्जॉर्प्शन का या शोषण का विली से, जो कि पास होता है मदर से एम्ब्रियो में। The developing embryo also generates waste substances which can be removed by transferring them into the mother's blood through the placenta. और जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है वो बहुत सारे वेस्ट सब्सटेंसेस को भी जनरेट करता है जिसको रिमूव किया जाता है उसको ट्रांसफ़र करके मदर के ब्लड में प्लेसेंटा के द्वारा। और इसके लास्ट में लिखेंगे कि the child is born as a result of rhythmic contractions of the muscles in the uterus. और जो बच्चे का जन्म होता है उसका कारण होता है रिदमिक कंट्रैक्शंस होता है मसल्स में जो कि यूटेरस में प्रेजेंट होते हैं।
सेक्शन ई में क्वेश्चन 37 है, two students decided to investigate the effect of water and air on iron object under identical experimental conditions. दो स्टूडेंट हैं, उन्होंने डिसाइड किया कि वो इन्वेस्टिगेट करेंगे पानी और हवा का जो प्रभाव है आयरन ऑब्जेक्ट के ऊपर, लोहा के ऊपर, आइडेंटिकल एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस में। They measure the mass of each object before placing it partially immersed in 10 millilitre of water. उन्होंने पहले जो मास था हर ऑब्जेक्ट का उसको नाप लिया 10 मिलीलीटर वाटर में पार्शियली डूब होने के पहले।
After a few days the object were removed, और कुछ दिन बाद ऑब्जेक्ट को बाहर निकाला गया, dried and their masses were measured, और सुखाया गया और उनके मासेस को फिर से मेजर किया गया। The table shows their results, और इस टेबल में उस रिजल्ट को बताया जा रहा है। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो ये स्टूडेंट है, ये ऑब्जेक्ट है, mass of object before rusting in gram है और mass of coated object in gram है। तो देखिए जो स्टूडेंट ए है वो नेल को लिया हुआ था, कील को लिया हुआ था, और रस्टिंग के पहले इसका जो मास था वो थ्री ग्राम था और आफ्टर रस्टिंग ये three decimal one five gram हो गया है। बी जो है एक थिन प्लेट को लेता है, रस्टिंग के पहले इसका जो मास है वो सिक्स ग्राम है और after six decimal three three gram है। अब इसमें क्वेश्चन ये देखिए कि what might be the reason for the varied observations of the two students. क्या कारण हो सकता है कि दो अलग-अलग ऑब्जर्वेशन यहाँ पे मिल रहे हैं दोनों स्टूडेंट्स को। तो ध्यान से देखिएगा आप, तो यहाँ पे जो थिन प्लेट है ना, तो प्लेट कैसा होगा, ऐसा होगा, एक चौड़ा होगा बिल्कुल ऐसा, और जो नेल होगा वो बिल्कुल ऐसा होगा, है ना, जो कील होता है ऐसा होता है। तो इसका जो सरफेस एरिया है ज़्यादा है और इस ज़्यादा सरफेस एरिया के कारण ये ज़्यादा कांटेक्ट में आएगा एयर मॉइस्चर को, जिसके कारण इसमें ज़्यादा रस्टिंग होगा। इसीलिए इसका जो रस्ट के साथ में मास है इसके कंपेरिजन में कुछ ज़्यादा है। जबकि जो नेल है इसका सरफेस एरिया कम होता है तो ये कम कांटेक्ट में आएगा एयर और वाटर वेपर के साथ में, इसीलिए इसमें जो रस्ट का मास है वो कम है, इसीलिए इसका ऑब्जर्वेशन जो है ना कम है।
अब इसका आंसर लिखेंगे कि due to rusting there is increase in mass in both A and B. Thin plate B has more surface area and exposed more to air and water than nail A, hence rusting in B is more than A.
इसमें क्वेश्चन बी है, in another setup the students coated iron nails with zinc metal and noted that iron nails coated with zinc prevents rusting. दूसरे सेटअप में स्टूडेंट्स ने क्या किया, आयरन नेल को कोट कर दिया जिंक मेटल के द्वारा और उन्होंने नोट किया कि आयरन नेल में अगर जिंक की कोटिंग होती है तो इससे रस्टिंग प्रिवेंशन होता है या जंग इसमें नहीं लगता है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि जिंक जो है ना वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है आयरन के साथ में, तो जिंक जो है पहले रस्ट बना लेता है और आयरन प्रोटेक्टेड रहता है। They also observe that zinc initially acts as a physical barrier, और उन्होंने देखा कि जिंक जो है ना एक फिजिकल बैरियर के रूप में भी काम करता है। But an extra advantage of using zinc is that it continues to prevent rusting even if the layer of zinc is damaged. और दूसरा जो फ़ायदा है जिंक कोटिंग का वो ये है कि वो रस्टिंग प्रिवेंशन करते रहता है, अगर वो जिंक का लेयर डैमेज भी हो जाता है तब भी। Name this process of rust prevention and give any two other methods to prevent rusting. तो ये जो मेथड है रस्ट प्रिवेंशन का इसको क्या बोलते हैं, और हमको दो और मेथड इसमें लिखना है जिससे रस्टिंग से हम चीज़ों को बचा सकते हैं।
इसके आंसर में लिखेंगे कि this process of rust prevention is called galvanization. It is the process of coating iron with a sacrificial layer of zinc to protect it from rusting. Oiling and greasing is two other methods to prevent rusting.
Question 37 का आर है, क्वेश्चन थर्टी सेवन में क्वेश्चन थर्टी सेवन में आंसर बी का आर है। In which of the following applications of iron rusting will occur most, support your answer with valid reason. के नीचे में जो आयरन के एप्लीकेशंस हैं उसमें रस्टिंग जो है सबसे ज़्यादा किस में होगा, और हमको अपने आंसर को एक वैलिड रीजन के साथ में सपोर्ट करना है। तो इसमें ये देखिए iron bucket electroplated with zinc, iron bucket में इलेक्ट्रोप्लेटिंग हुआ है जिंक का, जिसको गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं, तो जिंक इसको प्रोटेक्ट करेगा रस्टिंग से। बी है electricity cable having iron wires covered with aluminium, और इसमें देखिए आयरन वायर जो है ना वो कवर्ड है एल्यूमिनियम के साथ में, तो एल्यूमिनियम जो है ना यहाँ पे आयरन को प्रोटेक्ट करेगा रस्टिंग से। सी देखिए iron hinges on a gate, यहाँ पे जो है ना आयरन हिंजेज हैं गेट पे, लेकिन उसको कोई प्रोटेक्शन नहीं है, तो ये सीधा रस्टिंग के संपर्क में होगा या इसमें रस्ट ज़्यादा होगा क्योंकि ये ऑक्सीजन और एयर और वाटर वेपर के संपर्क में आ जाएगा। और डी देखिए पेंटेड आयरन फेंस, यहाँ पे जो आयरन फेंस है इनके ऊपर पेंटिंग हुई है, तो जो पेंटिंग है आयरन फेंस के ऊपर में वो क्या करेगा, उसको रस्टिंग से बचाएगा क्योंकि डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगा ऑक्सीजन के और वाटर वेपर के, इसीलिए क्या होगा इसका ऑप्शन सी होगा कि iron hinges on a gate.
Answer 37 B में आर वाले क्वेश्चन के आंसर में लिखेंगे कि in A B C and D iron hinges C comes in direct contact with air and water, so it rust. Due to rust preventing methods such as galvanizing, painting, alloying are used in A, B and D, which slow down the process of rusting. Hence, due to contact with both atmospheric oxygen and moisture, water vapor, iron hinges are likely to rust quickly.
Question 38 में Pooja has green eyes while her parents and brother have black eyes. तो पूजा के जो आइस हैं ना वो ग्रीन है, जबकि उसके पेरेंट्स के जो आइस हैं वो यहाँ पे दिया हुआ है कि ब्लैक आइस हैं, और उसका भाई का भी जो आई है ना वो ब्लैक आई है। तो देखिए इसी से हम समझ सकते हैं कि इसमें जो डोमिनेंट ट्रेट है दोनों पेरेंट का यहाँ पे दिया हुआ है वो क्या है, ब्लैक आइस है। उसके बाद आगे बोलता है कि Pooja's husband Ravi has black eyes while his mother has green eyes and father has black eyes. और जो पूजा के पति हैं रवि, उनकी आँखें काली हैं, ब्लैक आइस है, और उनकी मम्मी की जो आँखें हैं वो ग्रीन आइस है, और जो फादर की जो आँखें हैं वो ब्लैक आइस है। अब इस इंफॉर्मेशन के ऊपर हम इसके क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये है कि on the basis of the above given information is the green eye colour a dominant और रिसेसिव ट्रेट, जस्टिफाई your answer. कि यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन हमने देखा है उसके हिसाब से हमको बताना है कि ग्रीन आई कलर जो है ना वो डोमिनेंट होगा कि रिसेसिव होगा, और हमको हमारे आंसर को जस्टिफाई भी करना है। तो जैसे कि मैंने बताया कि उसके दोनों पेरेंट के जो आइस हैं ना वो ब्लैक आइस हैं, इसीलिए पूजा के जो ग्रीन आइस हैं ना वो क्या होंगे, रिसेसिव ट्रेट होंगे, डोमिनेट ट्रेट नहीं होंगे।
अब इसके आंसर में लिखेंगे कि on the basis of the given information we can say that green eye colour is a recessive trait as it is only getting expressed in homozygous conditions. कि जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है उसके अनुसार हम बोल सकते हैं कि ग्रीन आई कलर जो है एक रिसेसिव ट्रेट होगा, क्योंकि ये तभी एक्सप्रेस हो रहा है जब कंडीशन जो है होमोजाइगस कंडीशंस है। अब होमोजाइगस कंडीशंस क्या होता है कि individuals carrying two identical alleles capital R R R R small R R are known as homozygous. तो इसमें देखिए उसके जो पेरेंट्स हैं पूजा के, उन दोनों का जो आई कलर है वो ब्लैक है, माने कैपिटल आर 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 है, आइडेंटिकल एलीलिस है। इसी कारण ये जो कंडीशन है होमोजाइगस है, इसी कारण ये जो है ग्रीन आई कलर उसका रिसेसिव ट्रेट है।
इसका बी है कि what is the possible genetic makeup of Pooja's brothers eye colour. Pooja के भाई के आई कलर का पॉसिबल जेनेटिक मेकअप क्या होगा?
अब इसके आंसर में लिखेंगे कि Pooja's brother can have two genotypes where black is dominant. तो जो ब्लैक डोमिनेंट है इसको हम समझ चुके हैं क्योंकि उनके जो पेरेंट्स हैं उनके आई के कलर जो हैं ब्लैक हैं। तो पूजा के भाई का भी दो जीनोटाइप होगा, पहला होगा होमोजाइगस एलिलिस, ये है कैपिटल बी कैपिटल बी, मैंने इसमें ब्लैक ब्लैक मान लीजिए। दूसरा जो है हेट्रोजाइगस एलिलिस, इसमें कैपिटल बी स्मॉल बी, मैंने ब्लैक और ग्रीन आइस इसमें हो जाएगा।
इसका सी है what is the probability of the offspring of Pooja and Ravi will have green eyes. इस बात का प्रोबेबिलिटी कितना होगा कि जो पूजा और रवि के आने वाले संतान होंगे या ऑफ स्प्रिंग होंगे उनके कलर। इसका सी है कि what is the probability that the offspring of Pooja and Ravi will have green eyes. इस बात का प्रोबेबिलिटी कितना होगा कि जो पूजा और रवि के आने वाले संतान होंगे या ऑफ स्प्रिंग होंगे उनकी आँखों का कलर जो है वो ग्रीन होगा। And also show the inheritance of eye colour in the offspring with the help of a suitable cross. और एक क्रॉस के हेल्प से हमको बताना है कि जो आई कलर का इनहेरिटेंस होगा ऑफ स्प्रिंग में उसको।
अब इसके आंसर में देखिए Pooja has small B small B genotype, मतलब ग्रीन ग्रीन टाइप के जीनोटाइप हैं पूजा के पास। And Ravi had capital B small B, और रवि के पास जो जीनोटाइप हैं उसमें ब्लैक और ग्रीन है। The cross between Pooja and Ravi can given by, तो जो क्रॉस होगा पूजा और रवि के बीच में उसको हम दे सकते हैं small B small B cross capital B small B. तो इसको हम कैसा लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे कैपिटल बी होगा और यहाँ पे स्मॉल बी होगा और यहाँ पे स्मॉल बी और यहाँ पे स्मॉल बी। तो सबसे पहले बी का बी के साथ होगा तो कैपिटल बी स्मॉल बी, फिर बी का बी के साथ होगा तो ये स्मॉल बी स्मॉल बी, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका इसके साथ होगा तो ये भी होगा बी और बी और बी और बी के साथ होगा तो ये ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो चांस है देखेंगे आप, ऑफ स्प्रिंग के ग्रीन आई कलर होने का वो 50% है, क्योंकि small B small B small B small B जो है ना ये 4 में 2 टाइम्स है। तो इसका आंसर लिख देंगे कि 50% of the offsprings can have green eye colour.
38 में सी का आर है क्वेश्चन डी कि 50% of the offspring of Pooja's brother are green eyed, कि जो पूजा के भाई के बच्चे हैं उनमें 50% जो है ग्रीन आइड हैं। Will help of cross show how this is possible, और एक क्रॉस के हेल्प से हमको बताना है कि ये कैसे पॉसिबल है।
अब इसका आंसर में यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि 50% of Pooja's brothers offspring have green eyes, कि पूजा के भाई के बच्चों का ग्रीन आइज 50% होने के लिए क्या होना चाहिए। देखिए we know that Pooja's brothers genotype is capital B small B. हमको मालूम है कि पूजा के भाई का जो जीनोटाइप है वो ब्लैक और ग्रीन है। For the offspring to have green eyes the mother would have capital B small B R small B small B type genotype. तो जो बच्चे हैं उनके ग्रीन आइज होने के लिए मदर का क्या होना चाहिए, कैपिटल बी स्मॉल बी मतलब ब्लैक और ग्रीन या ग्रीन ग्रीन टाइप का जीनोटाइप होना चाहिए। तो इसमें अब देखिए अगर हम इसको लेंगे तो अलग क्रॉस होगा और इसको लेंगे तो अलग क्रॉस होगा। इसको दोनों को समझते हैं कि किसमें जो है 50% हमको मिलेगा। अब केस 1 में देखिए जब क्रॉस करेंगे कैपिटल बी स्मॉल बी का कैपिटल बी स्मॉल बी के साथ में, तो यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा कैपिटल बी स्मॉल बी, यहाँ पे लिखेंगे कैपिटल बी स्मॉल बी, और बी से बी क्रॉस होगा तो कैपिटल बी कैपिटल बी आ जाएगा, यहाँ पे कैपिटल बी स्मॉल बी, और ये वाले से यहाँ पे भी कैपिटल बी स्मॉल बी और यहाँ पे स्मॉल बी स्मॉल बी। तो देखिए यहाँ पे केवल एक बार ऐसा हो रहा है जब दो बार स्मॉल बी आ रहा है। तो ये जो स्मॉल बी है वो ग्रीन कलर आई के लिए है। तो यहाँ पे देखिए one by four into hundred percent hundred equal to hundred by four equal to twenty five percent. तो देखिए 25% चांस ऐसा है जब आप, आप स्प्रिंग का जो आई का कलर है वो ग्रीन होगा। अब इसको आंसर में लिख देंगे कि hence the chance of green eyes appearing in offspring is 25%, लेकिन क्वेश्चन हमको 50% के लिए बोल रहा है। तो हम केस 2 में जाएंगे, तो केस 2 में क्रॉस करवाएंगे कैपिटल बी स्मॉल बी का स्मॉल बी स्मॉल बी के साथ में। तो यहाँ पे देखिए कैपिटल बी स्मॉल बी लिख दीजिए, यहाँ पे स्मॉल बी स्मॉल बी लिख दीजिए। अब इसको क्रॉस कराएंगे तो कैपिटल बी स्मॉल बी और यहाँ पे देखिए बी बी आ जाएगा, फिर यहाँ पे कैपिटल बी स्मॉल बी और यहाँ पे ये बी बी आ जाएगा। यहाँ पे देखिए 2 में 1 टाइम मतलब two upon four into hundred equal to fifty percent chance जो है ना इसमें ऑफ स्प्रिंग का वो ग्रीन कलर आई होने का है। तो ये वाला जो है ना केस 2 इसके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा अगर बच्चों में हम चाहते हैं कि 50% जो है ग्रीन आइस हो।
Here there is a 50% chance their offspring will have green eyes. तो जैसे कि हम समझ चुके हैं कि अब 50% चांस हो जाएगा सेकेंड वाले केस में, इसीलिए आंसर में लिखेंगे कि therefore 50% of the offspring can have green eyes as per the cross shown in case 2। ये इसका आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन 39 में इस पिक्चर को देखिए। इस पिक्चर में एक स्लाइड प्रोजेक्टर है और उसमें अलग-अलग किस्म के लेंस को दिखाया गया है। तो the above images are that of specialized slide projector. Slides are small transparencies mounted in sturdy frames ideally suited to magnification and projection. Since they have a very high resolution and high image quality, there is a tray where the slides are to be put into a particular orientation so that the viewers can see the enlarged erect images of the transparent slides. This means that the slides will have to be inserted upside down in the projector tray. तो देखिए ये तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसका जो इम्पोर्टेंट पार्ट है यहाँ से है। To show her students the images of insects that she investigated in the lab, Mrs Iyer bought a slide projector. Her slide projector produced a, a 500 times enlarged and inverted image of a slide on a screen 10 meter away. तो देखिए यहाँ पे क्या बता रहा है कि जो इमेज बन रहा है वो 500 टाइम्स इनलार्ज बन रहा है, इन्वर्टेड इमेज बन रहा है और स्लाइड पे बन रहा है, स्लाइड के द्वारा बन रहा है स्क्रीन पे, जो कि स्क्रीन 10 मीटर अवे है। मतलब ये यहाँ पे स्क्रीन है तो यहाँ पे इमेज फॉर्म होता है। तो ये किस केस में होता है? तो रियल इमेज के केस में होता है, क्योंकि रियल इमेज का जो सबसे बड़ा आइडेंटिफिकेशन है कि उसको स्क्रीन पे हम बना सकते हैं। अब इसके क्वेश्चंस देखते हैं। तो इसमें क्वेश्चन ये बोलता है कि based on the text and data given in the above paragraph what kind of lens must be must the slide projector है। कि जो हमने समझा, जो टेक्स्ट में पढ़ा और जो डाटा यहाँ पे दिया हुआ है पैराग्राफ में, उसके अनुसार हमको बताना है कि कौन से किस्म का लेंस जो है ना इस स्लाइड प्रोजेक्टर में होना ही चाहिए।
इसके आंसर में लिखेंगे जो हमने अच्छे से समझा है कि the lens used in slide projector is convex lens, कि जो लेंस यूज हो रहा है स्लाइड प्रोजेक्टर में वो कन्वेक्स लेंस है, because the image is inverted and enlarge, क्योंकि जो इमेज है वो इन्वर्टेड है, उल्टा है और बड़ा है, एंड फॉर्म्स ऑन स्क्रीन, और सबसे इम्पोर्टेंट कि स्क्रीन पे बनता है, means it is a real image, मतलब कि एक रियल इमेज है।
अब इसका क्वेश्चन बी है, if V is the symbol used for image distance. तो देखिए यहाँ पे वी जो है ना वो इमेज डिस्टेंस का सिंबल है, and U for object distance, U जो है ना ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का सिंबल है। Then with one reason state what will be the sign for V upon U in the given case. तो हमको एक रीजन बताना है कि क्या साइन होगा वी अपान यू का इस केस में, जो केस अभी हम सॉल्व कर रहे हैं उसमें। तो इसमें देखिए मान लीजिए ये कन्वेक्स लेंस है और यहाँ से एक लाइट आ रहा है, तो इधर का पूरा का पूरा नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे यू जो है ना distance of object from the lens U negative होगा।
और ये यहाँ पे इसका इमेज बनेगा और इमेज जो है लाइट के डायरेक्शन में बन रहा है, तो इमेज यहाँ पे पॉजिटिव होगा, माने वी का जो साइन होगा वो पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पे जो वी अपान यू हम लोग लिखेंगे, इसमें वी पॉजिटिव है और यू नेगेटिव है, इसीलिए इसका जो टोटल साइन होगा माइनस वी अपान यू होगा। मतलब वी अपान यू का यहाँ पे साइन क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा।
इसके आंसर में लिखेंगे कि as the image formed is real and inverted, याद रखिएगा अगर रियल और इन्वर्टेड है hence the magnification will be negative, तो मैग्निफिकेशन जो है ना वो नेगेटिव होता है, जैसे कि हम समझ चुके हैं।
इसमें क्वेश्चन सी है, a slide projector has a convex lens with the focal length of 20 centimetre. इसमें देखिए फोकल लेंथ दे रहा है कन्वेक्स लेंस का एफ इक्वल टू 20 सेंटीमीटर। इसके आगे मैं बोल रहा है कि the slide is placed upside down 21 centimetre from the lens, और जो स्लाइड का डिस्टेंस है वो 21 सेंटीमीटर है लेंस से। तो यहाँ पे यू का वैल्यू दे रहा है 21 सेंटीमीटर। अब बोलता है how far away should the screen be placed from the slide projector's lens so that the slide is in focus. यहाँ पे बोल रहा है कि कितना दूर जो स्क्रीन है उसको रखा जाए स्लाइड प्रोजेक्टर लेंस से, जिसके कारण स्लाइड जो है ना वो फोकस में रहे। तो यहाँ पे देखिए भी जो है ना वो distance of screen from the lens या distance of image from the lens है। तो यहाँ पे हम लोगों को लेंस फार्मूला से जो भी है उसके वैल्यू को फाइंड आउट करना है।
तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें गिवन है कि focal length of the convex lens F equal to twenty centimetre ये हमको दिया हुआ है। Distance of object from the lens U equal to twenty one centimetre हमको फाइंड आउट करना है। Distance of image from the lens equal to V, ठीक है। तो इसमें हम लोग लेंस फार्मूला यूज करेंगे। तो लेंस फार्मूला में one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो देखिए यहाँ पे यू जो है ना नेगेटिव होगा क्योंकि ये लाइट जो आता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे हम लोग जो इसका फोकल लेंथ है उसको 20 सेंटीमीटर पॉजिटिव लेंगे और इसका वी को हमको फाइंड आउट करना है। और ये यू जो है ना माइनस ट्वेंटी वन सेंटीमीटर ये नेगेटिव होगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए one upon V equal to होगा, इसको इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये लिख सकते हैं one upon V plus one upon twenty one, और वन अपान वी में इसको करेंगे तो वन अपान ट्वेंटी वन इधर ट्रांसफ़र होगा तो one upon twenty minus one upon twenty one, इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा जीरो, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू, फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो गया, और ये हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी, ये हो गया one upon four hundred twenty. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो V equal to four hundred twenty centimetre आ जाएगा। मतलब जो यहाँ पे distance of image from the lens है वो है 420 सेंटीमीटर।
तो इसको लिखेंगे कि the screen should be placed at 420 centimetre from the slide projector.
अब इसमें क्वेश्चन सी का आर है, when a slide is placed 15 centimetre behind the lens in the projector, जब एक स्लाइड को प्लेस्ड किया जा रहा है 15 सेंटीमीटर लेंस के पीछे में प्रोजेक्टर में, an image is formed 3 metre in front of the lens, तब एक इमेज फॉर्म हो रहा है लेंस के आगे में 3 मीटर पे। If the focal length of the lens is 15 centimetre, अगर लेंस का फोकल लेंथ 14 सेंटीमीटर है, draw ray diagram to show image formation. तो हमको एक रे डायग्राम ड्रा करना है यहाँ पे जो कि इमेज फॉर्मेशन को दिखाए, नॉट टू स्केल है, इसमें स्केल को ध्यान नहीं देना है। पर देखिए ऑब्जेक्ट अगर एफ वन और टू एफ वन के बीच में है तो जो पोजीशन ऑफ इमेज होता है बियॉन्ड टू एफ टू होता है, इनलार्ज होता है, रियल और इन्वर्टेड होता है। इसी पोजीशन को यहाँ पे पूछा हुआ है और इसको यहाँ पे आप डायग्राम में अच्छे से समझ सकते हैं। ये वाला पोजीशन है जो कि इसमें दिया हुआ है, इसी को हमको ड्रा करना है यहाँ पे।
Here focal length F equal to 14 centimetre दिया हुआ है एंड यू जो distance of object from the lens है वो 15 सेंटीमीटर है, मतलब डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट जो है ना वो फोकल लेंथ से ज़्यादा है, माने जो ऑब्जेक्ट का पोजीशन होगा एफ और टू एफ के बीच में होगा। तो इसको लिखेंगे कि the object is placed between F and two F, ठीक है। अब इसके बाद जैसे कि मैंने अभी समझाया बुक से, आपको ये वाला इमेज बनाना है तो इसको कुछ नहीं करना है, कन्वेक्स लेंस यहाँ पे ड्रा करिए, यहाँ पे भी किसी भी साइज का ड्रा करिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये छोटा होना चाहिए लेंस से। यहाँ से एक पैरेलल लाइन खींचना है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगा। तो जब ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कोई लाइट इसके ऊपर आता है, इंसिडेंट होता है, तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर ये फोकल लेंथ से या फोकस से होकर जाता है। और दूसरा जो है ना, आपको यहाँ से सीधा ऑप्टिकल सेंटर से एक लाइन पास करना है, तो जहाँ पे क्रॉस करेगा वहाँ पे एक हम लोगों को इमेज मिलेगा जो कि ए डैश बी डैश यहाँ पे मैंने दिखाया है। इसको देखेंगे तो ये भी से इनलार्ज है और इन्वर्टेड है और रियल है। तो इसको यहाँ पे लिखेंगे कि ये कन्वेक्स लेंस है और object between and two F के बीच में है, एफ और टू एफ के बीच में। और यहाँ पे आंसर में लिखेंगे कि द करस्पॉन्डिंग रे डायग्राम। तो ये जो है ना पूरा का पूरा रे डायग्राम आपको बनाना है।